नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का, सभी शिक्षक बंधुओं का वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों शिक्षक भर्ती के चैनल पर, jaiswal coaching center पर। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर, आज हम मॉडल पेपर की बात करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, 150 प्रश्न रहने वाले हैं। मॉडल पेपर है आपका, जैसे आपके सिलेबस पे एग्जाम में पूछे जाएंगे प्रश्न वैसे कॉम्बिनेशन किया गया है। तो वीडियो अंत तक देखिए, आज चेक करिए, अगर एग्जाम हो रहा तो 150 में से क्या आप लोग 120 प्लस का स्कोर क्रैक कर रहे हैं। अगर आप इतना क्रैक कर रहे हैं तो सिलेक्शन पक्का है, जो आपका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनने का वो जरूर पूरा होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शिक्षा ही प्रकाश है। पहला प्रश्न स्क्रीन पर है। पहला प्रश्न हम पेडागॉजी की बात करेंगे। बाल विकास के महत्वपूर्ण 30 प्रश्न है। पहला प्रश्न, विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा गया है? विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव के काल को कहा गया है? क्या किशोरावस्था है, प्रौढ़ावस्था है, मध्यावस्था को या वृद्धावस्था को कहा गया है? तो मेरे प्यारे मित्र, सभी लोग जानते हैं विकास के ऐसा काल जो अत्यधिक दबाव और तनाव वाला काल होता है, सभी लोग जानते हैं किशोरावस्था का होता है, क्योंकि स्टेनले हॉल के अनुसार किशोरावस्था संघर्ष तथा तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था है। ये कि आपका आ सकता है प्रश्न में कि किशोरावस्था में संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था है, किसने कहा है? तो यह स्टेनले हॉल ने कहा है। सभी लोग नोट कर लेंगे। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया दोस्तों। पावलोव ने सीखने के अनुबंधन प्रक्रिया का सिद्धांत प्रतिपादित किया। जी हाँ दोस्तों, आपके जो पावलोव हैं, ठीक है, इन्होंने सीखने के अनुबंधन प्रक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन कर प्रयोग किया। यानी किस पर प्रतिपादन कर प्रयोग किया था? खरगोश पर, चूहे पर, कुत्ते पर, बिल्ली पर। तो सभी लोग जानते हैं दोस्तों, जब भी पावलोव की बात आती है, लार ग्रंथ की बात आती है, तो कुत्ता सबसे प्रथम आ जाता है, क्योंकि पावलोव जो आपने सीखने के अनुबंधन प्रक्रिया का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो आपके पावलोव हैं किस पर किया था? कुत्ते पर प्रयोग किया था। अर्थात अनुबंधन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उद्दीपक या अनुक्रिया के मध्य एक साहचर्य स्थापित होता है। अनुबंधन के साथ मैंने एक पार्टिकुलर आपके पावलोव का वीडियो बना रखा है, वो आप लोगों ने देख लिया होगा। उस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि वहाँ पे डिटेल के साथ हर एक छोटी-छोटी बातों का वहाँ पे जिक्र किया गया है, जैसे आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तीसरा प्रश्न है, जल्दी से हम फास्ट करेंगे क्योंकि हमें 150 प्रश्न करना है, तो धीरे-धीरे हम लेवल यहाँ पे आएंगे और फास्ट क्वेश्चन होंगे। तो सीखने के वक्र किसे कहते हैं? सीखने की प्रकृति के सूचक होते हैं, सीखने की मौलिकता के सूचक होते हैं, सीखने के गत्यात्मक स्वरूप के सूचक होते हैं।
या सीखने के रचनात्मक के सूचक हो, सूचक होते हैं। तो सीखने का जो वक्र होता है यह प्रगति के सूचक होते हैं। किसके होते हैं? प्रगति के। सभी लोग नोट कर लेंगे, क्योंकि शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना है तो ये मॉडल पेपर अंत तक जरूर देखना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न है, अध्यापन के समय जो है अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक शिक्षिकाएं हैं, आप लोग बताइए कि अध्यापन के समय आप लोग यानी कि अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? विषय वस्तु का, विद्यार्थी की आयु का, व्यक्तित्व भिन्नता का या विद्यार्थियों की पृष्ठभूमि का। तो किसका रखना चाहिए? व्यक्तित्व भिन्नता का सर्वाधिक ध्यान आप लोगों को रखना चाहिए अध्यापक होने के नाते अध्यापन के समय, क्योंकि शिक्षक के छात्रों के व्यक्तित्व भिन्नता की जानकारी होना अति आवश्यक है और व्यक्तित्व भिन्नता के कारण छात्रों में बुद्धि स्तर, समझ का स्तर भिन्न भिन्न होता है और इस जानकारी के आधार पर शिक्षक अपना अधिगम कार्य अच्छी तरह से चला सकता है तथा अधिगम कार्य सफल होता है। पांचवा प्रश्न देखिए क्या दिया गया है, कर्ट लेविन के अनुसार समूह में जो परिवर्तन होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो कर्ट लेविन के अनुसार समूह में जो परिवर्तन होता है उसे परस्परता कहते हैं, रचनात्मक कहते हैं, गतिशीलता कहते हैं या संगति कहते हैं। तो समूह में जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? गतिशीलता कहते हैं। कर्ट लेविन के अनुसार समूह में जो परिवर्तन होता है उन्हें ही गतिशीलता कहा जाता है। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या दिया गया, छठवां प्रश्न देखेंगे, मानसिक स्वास्थ्य और में घनिष्ठ संबंध है। दोस्तों मानसिक स्वास्थ्य और अभिवृत्ति में घनिष्ठ संबंध है, स्वीकारता में है, बचने में है या समायोजन में है। हर प्रश्न आपके सिलेबस एग्जाम पैटर्न पर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे सभी प्यारे मित्र वीडियो को लाइक करते जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मानसिक स्वास्थ्य और किसका घनिष्ठ संबंध है? तो सभी लोग जानते हैं मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन में घनिष्ठ संबंध है। समायोजन राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, सातवां प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, निम्न में से कौन जो है अधिगमकर्ता को अधिक स्वतंत्र देता है? जो अधिगमकर्ता होता है उसको अधिक स्वतंत्र देता है, संरचनावाद देता है, क्रियाशीलतावाद देता है, व्यवहारवाद देता है या, या आपका सृजनशीलतावाद देता है। तो अधिगमकर्ता को अधिक स्वतंत्रता आपका सृजनशीलतावाद देता है। आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। हर प्रश्न की व्याख्या करने में सक्षम है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे सिलेक्शन सर्वोपरि है। मेरे सभी प्यारे में सिलेक्शन पाना चाहते हैं, वीडियो को लाइक शेयर करते रहेंगे। जिन्होंने जितने मेरे भाई बहन पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि यहाँ पे क्लासेज बिल्कुल आपके सिलेबस के आधार पर हो रही हैं। प्रश्न यह है, स्मरण करने की कौन सी विधि होती है? मिश्रित विधि होती है, विचार सहचर विधि, एक व दो दोनों। तो स्मरण करने की विधि आपके मिश्रित विधि भी होती है और विचार सहचर विधि भी होती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों क्या दिया गया है।
प्रश्न यह है, विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों से युक्त कक्षा सभी विद्यार्थियों के अधिगम अनुभवों को बढ़ाती है, यह कथन है। दोस्तों, विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों से युक्त कक्षा जो होती है सभी विद्यार्थियों के अनुगमों, जो भी अधिगम अनुभव होती है उनको बढ़ाती है। तो यह कथन क्या है, पूर्णतः सही है, क्योंकि बच्चे अपने साथियों से अनेक कौशल सीखते हैं। ठीक है, तो पृष्ठभूमि के बच्चों से युक्त कक्षा सभी विद्यार्थियों के अधिगम अनुभव को बढ़ाती है, सभी लोग जानते हैं। ठीक है, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, ये सभी से जो बच्चे होते हैं इनका जो समूह होता है क्या होता है, अपने साथियों के अनेक कौशल से सीखते हैं, एक दूसरे के कौशल को सीखते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात होती है सीखने की दृष्टि से। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। बेहतरीन लाजवाब प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर। क्या है प्रश्न? हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्ध सिद्धांत सुझाता है। दोस्तों, गार्डनर द्वारा जो बहुबुद्ध का सिद्धांत दिया गया था वह क्या आपका सुझाता है कि हर बच्चे को प्रत्येक विषय आठ भिन्न तरीकों से पढ़ाया जाना चाहिए ताकि सभी बुद्धि बुद्धियाँ जो है विकसित हो। बुद्धि को केवल बुद्धिलब्ध यानी आईक्यू परीक्षा से ही निर्धारित किया जा सकता है। शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु का वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुविधियों को एक रूपा की एक एक सॉरी एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करें। ठीक है, यह क्षमता भाग और एक अवधि के भीतर नहीं बदलती। तो हाँ, गार्डनर का बहुबुद्ध का सिद्धांत यह सुझाता है दोस्तों कि शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु का वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करे। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। हर प्रश्न हर प्रश्न इंपॉर्टेंट है, हर वो सब्जेक्ट लाया गया है, हर वह कंसेप्ट लाया गया है जो आपके एग्जाम में आना है। ये मॉडल पेपर हर सब्जेक्ट है आपका, मैथ्स भी शामिल है, पर्यावरण, इंग्लिश भी शामिल है, ठीक है, आपका भाषा लैंग्वेज भी शामिल है, सब कुछ शामिल है। टोटल तैयारी सिलेक्शन की चल रही है। प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में और होता है। दो ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करना है, सही ऑप्शन क्या होगा? तो एनसीएफ 2005 की रूपरेखा के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में सक्रिय और सरल है। ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है? दोस्तों, विकास के सिद्धांत के बारे में कथन दिया गया है और गलत कथन का चूज करना है। ठीक है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए दोस्तों, विकास परिपक्वन अधिगम पर आधारित होता है, बिल्कुल सही बात है। विकास वंशानुगतता और वातावरण के बीच सतत अन्योन्य क्रिया से होता है।
प्रत्येक बच्चा विकास के चरणों से गुजरता है, फिर भी बच्चों में व्यक्तित्व भिन्नताएं होती हैं। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि बच्चा जो है विकास के विभिन्न चरणों से, प्रत्येक बच्चा जो है विकास के चरणों से गुजरता है। जो पियाजे की, पियाजे जी के द्वारा चार विकास चरण के बताए गए थे, उन सभी से बच्चा गुजरता है, फिर भी बच्चों में व्यक्तित्व भिन्नताएं होती हैं। बिल्कुल सही बात है। लेकिन प्रश्न ने पूछा कि गलत कथन कौन सा है। गलत कथन यह है कि विकास एक परिणात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक-ठाक मापन हो सकता है। तो विकास आपका एक परिणात्मक प्रक्रिया नहीं है। ठीक है, ये आपका यह कथन गलत दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आकलन के बारे में आपका प्रश्न दिया गया है कि कथनों में कौन सा कथन सही है। तो आकलन से संबंधित हमें कथन बताना है ये कौन कौन से सही है। कूट भाषा भी दिया गया है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ऐसे आपके, और इसी टाइप से एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, तो आकलन के संबंधित कथन आइए देख लेते हैं कौन कौन से सही है। आकलन से विद्यार्थियों को यह सहायता मिलनी चाहिए कि वे शक्तियों और रिक्तियों को देख सकें और शिक्षक उन्हें तदनुसार उन्हें ठीक कर सकें। आकलन केवल स्मरण शक्ति का ही नहीं, बोधन और अनुप्रयोग का भी होना चाहिए। पहला तीसरा जो है कथन आपके आकलन से संबंधित है, तो आपका पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया प्रश्न दोस्तों। प्रश्न यह दिया गया है कि व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है। आप लोग देखे होंगे, आप भी व्यक्ति हैं, हम भी व्यक्ति हैं, हमें हमारे और आप में हमारे में एक दूसरे में विभिन्नता क्यों होती है। एक दूसरे में वातावरण के प्रभाव के कारण होती है, जन्मजात विशेषताओं के कारण होती है, या वंशानुक्रम वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण होती है, या प्रत्येक व्यक्ति को उसके माता-पिता से जीनों का भिन्न समुच्चय प्राप्त के कारण होती है। तो एक दूसरे में जो भिन्नता होती है वह होती है दोस्तों किसके कारण, कि वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण होती है। ठीक है, हमारे दूसरे में एक दूसरे में जो भिन्नताएं होती हैं वह वंशानुक्रम वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण होती हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। बुद्धि है दोस्तों, बुद्धि सामर्थ्यों का एक समुच्चय है, एक अकेला और जाति विचार है, दूसरों के अनुकरण करने की योग्यता है, या एक विशिष्ट योग्यता है। तो बुद्धि आपकी कैसी है, तो बुद्धि जो होता है वह समर्थों का एक समुच्चय कहलाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। हर प्रश्न इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। निम्नलिखित में से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है। देखिए सभी ऑप्शन में बाल विकास के सिद्धांत दिए गए हैं और एक ऑप्शन में नहीं दिया गया है, वही ऑप्शन आपको बताना है कि वह कौन सा है। सभी विकास एक क्रम का पालन करते हैं, विकास के सभी क्षेत्र महत्वपूर्ण हैं, सभी विकास परिपक्वन तथा अनुभव की अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं, सभी विकास तथा अधिगम का एक समान गति से आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ते हैं, यही आपका सिद्धांत नहीं है, क्योंकि सभी विकास तथा अधिगम जो होते हैं एक समान गति से आगे नहीं बढ़ पाते हैं। ठीक है, सभी विकास दे दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो सभी वर्ड आता है ये आपके नेगेटिव वर्ड होता है शिक्षा शास्त्र में, पेडागॉजी में। तो आपको, आपको वर्ड भी पहचाना कि पॉजिटिव वर्ड कौन होते हैं, नेगेटिव वर्ड कौन होते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। वीडियो लाइक शेयर करते जाएंगे क्योंकि यह आपका अपना परिवार है और शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना है तो भैया ये मॉडल पेपर अंत तक देखना ही पड़ेगा। जय हिंद, वंदे मातरम सभी मित्रों को। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्राथमिक विद्यालय शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति को अपनाना चाहिए? तो हम बात कर रहे हैं प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों की, आप लोगों की बात कर रहे हैं क्योंकि आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। तो आप ये बताइए अपने शिक्षार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए आप किस रणनीति को अपनाएंगे? प्रत्येक शिक्षार्थी में अंक लाने के लिए स्पर्धा को प्रोत्साहित करना करेंगे आप लोग, या प्रत्येक गतिविधि की प्रेरक के रूप में प्रोत्साहन, पुरस्कार और दंड का उपयोग करेंगे? बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार अपने लक्ष्य निर्धारित करने और उन्हें पाने के लिए उद्यम से सहायता करेंगे, या पूरी कक्षा के लिए मानक लक्ष्य निर्धारित करेंगे और उनकी उपलब्धि के आकलन के लिए कठोर मानदंड निर्धारित करेंगे। तो दोस्तों प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक होने के नाते आप लोग विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए कौन सी रणनीति अपनाएंगे? तो वह आपकी रणनीति यह है दोस्तों कि बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार अपने लक्ष्य निर्धारित करने और उन्हें पाने के लिए उद्यम में सहायता करेंगे। सहायता करना यह क्या होगा, सबसे अच्छी रणनीति मानी जाएगी आप लोगों के लिए। अगला प्रश्न आपको पता है, इससे एक प्रश्न आना ही आना है, आईक्यू लेवल से प्रश्न आता है कि एक औसत बुद्धि वाला बच्चा यदि भाषा को पढ़ने एवं समझने में कठिनाई प्रदर्शित करता है तो यह संकेत देता है कि बच्चा किससे, किस लक्षण को प्रदर्शित कर रहा है। देखिए दोस्तों, भाषा को पढ़ने और समझने में कठिनाई प्रदर्शित करना यह किसका है? देखिए पठन जो अक्षमता होती है वह डिसलेक्सिया से संबंधित होती है। लेखन अक्षमता को डिस्प्रेक्सिया बोला जाता है, डिस्कैलकुलिया को गणित अक्षमता बोला जाता है और डिस्प्रेक्सिया को गति समन्वय अक्षमता बोला जाता है। तो ये भाषा को पढ़ना और समझना, यह जो अक्षमता होगा यह पठन अक्षमता कहलाएगा, यानी आपका डिसलेक्सिया से पीड़ित बच्चा कहलाएगा। यानी कोई बच्चा है अगर किसी भाषा को पढ़ने समझने में कठिनाई प्रदर्शित करता है तो वह डिसलेक्सिया से पीड़ित बच्चा है, यानी पठन अक्षमता उसमें होगी, ठीक है। क्योंकि पठन अक्षमता जो होते हैं डिसलेक्सिया से ग्रस्त बच्चों में सीखने की गति धीमी होती है, बच्चे किसी चीज़ को सही ढंग से ना तो पढ़ सकते हैं और ना ही लिख सकते हैं। इस प्रकार के बच्चे नाम को, ठीक है, राम को आम आदि पढ़ते हैं, ठीक है, जैसे आप राम लिखा है तो उसको आम पढ़ते हैं। इस प्रकार के बच्चे किससे होते हैं? पठन अक्षमता से होते हैं, डिसलेक्सिया से पीड़ित बच्चों, बच्चे होते हैं, डिसलेक्सिया से ग्रस्त बच्चे होते हैं। अगला प्रश्न आ गया है, एनसीएफ से प्रश्न है, आपको पता है एनसीएफ से प्रश्न आते हैं, आरटी एक दो हज़ार नौ से प्रश्न आते हैं। आइए देख लेते हैं। पाठचर्या ऐसी हो जो पाठ्यपुस्तक के ज्ञान को पुनः प्रस्तुत करने के स्थान पर बच्चों को अपनी आवाज़ें पाने, कार्य करने के लिए अपनी जिज्ञासा का पोषण करने, प्रश्न पूछने और जांच पड़ताल करने तथा अपने अनुभवों को बांटने और विद्यालय के ज्ञान के साथ जोड़ने में सक्षम बनाएं।
राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 प्रश्न 13, इस पृष्ठभूमि के एक शिक्षक की प्राथमिक भूमिका क्या होनी चाहिए? अगर आप प्रश्न अच्छे तरीके से नहीं पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे हैं, जल्दी अगर मैं पढ़ रहा हूं तो वीडियो पॉज करें, अच्छे से प्रश्न पढ़ें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप लोग आउट ऑफ 150 में कितना स्कोर कर रहे हैं। ठीक है, हर सब्जेक्ट की बात करेंगे। तो इस प्रश्न का आंसर यही होगा दोस्तों, क्या हो जाएगा कि ऐसी पाठचर्या जो पाठ्य पुस्तक के ज्ञान को पुनः प्रस्तुत करने के स्थान पर बच्चों को अपनी आवाज़ें पाने, कार्य करने के लिए अपनी जिज्ञासा का पोषण करने, प्रश्न पूछने, जांच पड़ताल करने, अनुभव को बांटने, विद्यालय को ज्ञान के साथ जोड़ने में सक्षम बनाएं। तो ये आपके एनसीएफ 2005 प्रश्न 13 पृष्ठभूमि में एक शिक्षक की प्राथमिक भूमिका क्या होनी चाहिए? आप शिक्षक हैं, आप ये बताइए आपकी भूमिका, आपकी एक प्राथमिक भूमिका क्या होनी चाहिए इस प्रश्न को देखकर। तो आपकी जो प्राथमिक भूमिका यही होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए कि बच्चों को उनकी अपनी समझ और अपने ज्ञान को साझा करने की पर्याप्त अवसर देना चाहिए। बच्चों को हमेशा, ठीक है, उनकी समझ के अनुसार उनके ज्ञान को साझा करने का बच्चों में पर्याप्त अवसर देना चाहिए। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। हर प्रश्न इंपॉर्टेंट है। बच्चों को अपने अध्ययन में प्रयास करने हेतु प्रोत्साहित करने के लिए शिक्षकों को आवश्यकता होती है। आप लोग भाभी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षिकाएं, आप सभी को नमन है दोस्तों। आपके लिए प्रश्न यह है कि बताइए कि बच्चों को अध्यापन के प्रयास करने हेतु प्रोत्साहित करने के लिए, ठीक है, बच्चों में अध्यापन का प्रयास करने के साथ साथ बच्चों में प्रोत्साहित करने के लिए तो आप शिक्षक को किसकी आवश्यकता होगी? बच्चे को नियंत्रण में रखने की आवश्यकता होगी, अन्य बच्चों के साथ तुलना करने में आवश्यकता होगी, बच्चे को प्रेरित करना या बच्चे को डांटना। तो बच्चे को डांटना यह निगेटिव वर्ड है, ये ध्यान रखना, ठीक है। बच्चे को डांटना यह निगेटिव वर्ड है, यह निगेटिव ऑप्शन पे जाएगा, लेकिन पूछा गया है कि प्रोत्साहित करने के लिए आप शिक्षकों को क्या है, बच्चे को प्रेरित करने की आवश्यकता होगी। जब आप बच्चे को प्रेरित करेंगे तो बच्चे अध्यापन में प्रयास हेतु प्रोत्साहित अच्छा माना जाएगा। तो बच्चे को प्रेरित करना, क्योंकि अब्राहम मैस्लो के अनुसार कार्य करने के लिए अभिप्रेरणा की अनिवार्यतः आवश्यकता है। अतः बच्चों को अपने अध्यापन में प्रयास करने हेतु, प्रोत्साहित करने हेतु बच्चे को बच्चों को प्रेरित करने की आवश्यकता होती है। किसका कथन है? अब्राहम मैस्लो के अनुसार है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। बाल विकास के अगला, अगला आपका चैप्टर शुरू होगा। भावनाओं, अधिगम और अभिप्रेरणा के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस कथन से आप सहमत हैं? दोस्तों, भावना जो होती है, अधिगम, अभिप्रेरणा के संदर्भ में इनमें से किस कथन से आप सहमत हैं? जब भी दोस्तों भावना, अधिगम, अभिप्रेरणा की बात की जाती है, इनके संदर्भ में जो एक ही कथन होता है कि प्रेरणा और सीखने के साथ भावनाएं घनिष्ठ रूप से जुड़ी होती हैं। ठीक है, भावना, अधिगम और प्रेरणा के संदर्भ में कथन आप सहमत यह हैं कि प्रेरणा और सीखने के साथ भावनाएं घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई होती हैं। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा।
आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। बहुविकल्पी प्रश्न बच्चों की योग्यता का आकलन करते हैं। जो आपके बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं ये बच्चों की किस योग्यता का आकलन करते हैं? सही उत्तर के निर्माण करने में, सही उत्तर की व्याख्या करने में, सही उत्तर की पहचान करने में, सही उत्तर की प्रत्यास्मरण करने में। तो बहुविकल्पी जो प्रश्न होते हैं दोस्तों वह सही उत्तर की पहचान करने की योग्यता का आकलन करते हैं। ठीक है, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या दिया गया है दोस्तों? प्रश्न यह है, बुद्धि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त होगा? बुद्धि यानी कि आईक्यू की बात कर रहे हैं आपका, ठीक है, आईक्यू के बारे में यहाँ पे आपके कथन दिए गए हैं। आइए देखते हैं कौन सा कथन आपका सर्वाधिक उपयुक्त होगा। बुद्धि को केवल मानकीकृत बुद्धिलब्ध परीक्षणों के आयोजन के द्वारा विश्वसनीय रूप से निर्धारित किया जा सकता है। बुद्धि मूलभूत रूप से स्नायु तंत्र संबंधी कार्यप्रणाली है। उदाहरण के रूप में जैसे प्रकरण की गति, संवेद, संवेदी विभेद आदि। ठीक है, और तीसरा है बुद्धि विद्यालय में अच्छा प्रदर्शन की योग्यता है। बुद्धि बहुआयामी और इसमें पर्याप्त पहलू निहित है। तो दोस्तों बुद्धि के बारे में जो सर्वाधिक उपयुक्त कथन होगा वह यह है कि बुद्धि बहुआयामी और इसमें कई पहलू निहित होते हैं। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक करते जाएंगे क्योंकि आप लोगों के लिए ये आप लोगों का परिवार है और इस परिवार को बड़ा करना, शेयर करना, लाइक करना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न आ चुका है। ठीक है, प्रश्न यह है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन किस लिए आवश्यक होता है? शिक्षण के साथ परीक्षण का तालमेल बैठाने के लिए, बोर्ड शिक्षा की जवाबदेही कम करने के लिए, जल्दी जल्दी की जाने वाली गलतियों को सुधारने के लिए, या यह समझाने के लिए कि अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जा रहा है या दर्ज किया जा रहा है उसका सुधार किया जा सकता है। तो दोस्तों सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के किस लिए आवश्यक होता है? तो ये किस लिए आवश्यक होता है? राइट ऑप्शन आपका फोर्थ ही होगा कि यह समझाने के लिए क्या है, सतत और व्यापक मूल्यांकन इसलिए आवश्यक होता है यह समझाने के लिए कि अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जाता है या दर्ज किया जाता है वह सुधार किया जाता है। फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। दोस्तों प्रश्न समझ में आ रहे हो, वीडियो लाइक करते जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न अगला आ चुका है स्क्रीन पर कि अधिगम में आकलन किस प्रकार आवश्यक होता है। जो अधिगम में आकलन होता है यह किस प्रकार आवश्यक होता है? ग्रेड व अंकों के लिए, जांच परीक्षण के लिए, प्रेरणा के लिए या पृथक्करण श्रेणी, श्रेणीकरण के उद्देश्य को प्रोत्साहन देने के लिए। तो दोस्तों जो अधिगम में आकलन होता है यह प्रेरणा देने के लिए प्रकार का आवश्यक होता है। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। प्रश्न लाजवाब है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है, आइए देख लेते हैं।
इनमें कौन सा त्रितंत्री सिद्धांत में व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है? हाई लेवल के प्रश्न है, ध्यान दीजिए दोस्तों, कौन सा त्रितंत्री सिद्धांत में व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है? तो केवल अपने विषय में व्यवहारिक रूप से विचार करना, यह आपके त्रितंत्री सिद्धांत की व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है, बल्कि पर्यावरण का पुनर्निर्माण करना यह त्रितंत्री सिद्धांत का व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय है। इस प्रकार के पर्यावरण का चयन करना जिसमें आप सफल हों, ये भी है। पर्यावरण के साथ अनुकूलन करना, ये भी है। तो तीनों ऑप्शन सेम दिख रहे हैं, लेकिन एक आपका अलग है कि केवल अपने विषय में व्यवहारिक रूप से विचार करना, यह दोस्तों त्रितंत्री सिद्धांत की व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया था? बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया था? अल्फ्रेड बिने ने किया था, चार्ल्स एडवर्ड स्पेयरमैन ने किया था, रॉबर्ट रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने या डेविड वेस्लर ने किया था? तो सभी लोग जानते हैं, प्रथम बुद्धि परीक्षण अल्फ्रेड बिने द्वारा विकसित किया गया। उन्हें बुद्धि परीक्षण के जन्मदाता के रूप में भी जाना जाता है। यानी बुद्धि परीक्षण के जन्मदाता कौन है? तो अल्फ्रेड बिने है, सभी लोग नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न क्या दिया गया दोस्तों, लाजवाब प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा इस प्रश्न को। प्रेरणाएं जो होती हैं, प्रेरणाएं अनुभूतियों के संतुष्टिकरण की अवस्थाओं तक पहुंचने और व्यक्तित्व लक्ष्यों को प्राप्त करने की आवश्यकता को संबोधित करती हैं। किसकी प्रेरणाएं? भावात्मक प्रेरणाएं होती हैं, संरक्षण उन्मुखी, सुरक्षा उन्मुखी या प्रभावी प्रेरणाएं। तो दोस्तों जो भावात्मक प्रेरणाएं होती हैं वह अनुभूतियों के संतुष्टिकरण की अवस्था तक पहुंचाने, पहुंचने और व्यक्तित्व लक्ष्यों को प्राप्त करने की आवश्यकता को संबोधित करती हैं, वह आपकी भावात्मक प्रेरणाएं होती हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। हर प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एनर्जी कायम रखना है क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है और इस बार सिलेक्शन नहीं दोस्तों टॉप रैंक हासिल करना है। ये प्रण कीजिए, अपने आप से प्रण कीजिए कि प्रश्न यह है कि अल्बर्ट बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन यहाँ पे नहीं है। दोस्तों अल्बर्ट बंडूरा की जब भी बात की जाती है, ठीक है, अल्बर्ट बंडूरा की जब भी बात की जाती है तो उनका जो कथन है कि अनसुलझा संकट बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। जो अनसुलझा संकट होता है, जिस संकट को सुलझा नहीं जा सकता, वो बच्चे को नुकसान पहुंचा जा सकता है। यह केवल अल्बर्ट बंडूरा के सामाजिक सिद्धांत सिद्धांत में दिया गया है। संज्ञानात्मक विकास सामाजिक विकास से स्वतंत्र होता है। जो संज्ञानात्मक विकास होता है वह सामाजिक विकास के अकॉर्डिंग स्वतंत्र होता है। खेल अनिवार्य है और उस, और उसे विद्यालय में ही प्राथमिकता दी जानी चाहिए, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें जो है आपके अल्बर्ट बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार हैं, लेकिन बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण यानी कि मॉडलिंग एक मुख्य तरीका माना जाए, यह आपके, ठीक है, सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार आपके नहीं है बंडूरा के। बंडूरा यह नहीं मानता कि, ठीक है, बंडूरा का जो अल्बर्ट बंडूरा के जो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत वह नहीं मानता कि बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण या मॉडलिंग का एक मुख्य तरीका है, ठीक है, वह मुख्य तरीका नहीं मानता है। तो पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं हमारी इच्छा राष्ट्र हित में शिक्षा की बात करते हैं। तीसवां प्रश्न देखेंगे, इसके बाद अगला आपका सब्जेक्ट आ जाएगा, उसके तीस प्रश्न होंगे, भाषा के तीस प्रश्न होंगे, गणित के तीस प्रश्न होंगे, पर्यावरण के तीस प्रश्न होंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यह मॉडल पेपर है आप लोगों के लिए। आइए देख लेते हैं प्रश्न क्या है। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 के अनिवार्य शब्द का अर्थ क्या है? आपने पढ़ा होगा कि, कि सभी बच्चों में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार जो 2009 में आया था, स्कूल चलें सब पढ़ें, ठीक है, निःशुल्क सभी के लिए। तो ये जो 2009 में आया था दोस्तों, निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा का अधिकार जो आया था, यह शब्द का अर्थ क्या है? तो इस शब्द का अर्थ यह है दोस्तों कि उचित सरकारें दाखिले उपस्थित प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेंगे। क्या करेंगी, आइए समझते हैं। जो क्योंकि मैं आपको समझा देना चाहता हूं, सब्सक्राइब कर लेंगे मेरे सभी प्यारे बंधु। दोस्तों निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ यही है कि उचित सरकारें दाखिलें उपस्थित और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेंगी। ठीक है, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने ने मेरे भाई बहन पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि राष्ट्र हित में शिक्षा की बात करते हैं, राष्ट्र हित में चैनल है। और अब आ गया भैया गद्यांश की बारी आई है, आपके लैंग्वेज की बारी आई है। आइए शुरू करते हैं लैंग्वेज के बेहतरीन प्रश्न। अब देखिए आपके अपठित पद्यांश लिया गया है, जो आपके टीटी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, संभावित है आपके लिए, हो सकता है यही आ गया तो पंद्रह नंबर आपके बहुत ही जल्द आप पंद्रह नंबर हासिल कर लेंगे। एग्जाम की बात कर रहे हैं। तो आइए इस गद्यांश को देखते हैं क्या दिया गया है गद्यांश। भारत अब प्रौढ़ावस्था में आ चुका है, भीषण घात प्रतिघात से साक्षात्कार करते हुए भी उसने बहुमुखी विकास किया, इसमें संदेह नहीं, लेकिन उसका एक प्रकोष्ठ अंधकार में अभी भी डूबा हुआ है। ठीक है, ऐसा है आपको गद्यांश मैं पढ़ूंगा नहीं, आप मैं वीडियो पॉज कर रहा हूं, आप लोग वीडियो पॉज करके इस गद्यांश को पढ़िए। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे मेरी बातों को। ठीक है, I hope आप लोगों ने इस वीडियो को अच्छे तरीके से पढ़ लिया होगा वीडियो पॉज कर। आइए अब इससे रिलेटेड प्रश्नों को देखते हैं इस गद्यांश से। ठीक है, पहला प्रश्न क्या है, वह शब्द बताइए जिसमें संधि तथा प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। अब इसमें से शब्द आपको चार दिए गए हैं, इसमें संधि और प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। क्या वह रंगीनिया है, क्या वह ध्वंसावशेषों है, अधीरता है या संप्रदायवाद है। तो दोस्तों जो आप सेकंड ऑप्शन देख रहे हैं, मैं आपको स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं, ठीक है, जिसमें संधि और प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है वह आपका ध्वंसावशेष, ठीक है, ध्वंसावशेषों में संधि भी है और प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, शब्द क्या है, ध्वंस अवशेष से बना है। ध्वंस धन अवशेष बराबर क्या हो जाएगा, ध्वंसावशेषों हो जाएगा। जबकि संप्रदाय शब्द जो है संप्रदायवाद से बना हुआ है, ठीक है, तो आप लोग समझ पा रहे हैं कि दो को सही माना जाएगा, ठीक है, लेकिन बोर्ड विशेषज्ञ समिति ने अपनी अंतिम आंसर विकल्प में दो को सही माना था, ठीक है। बहुत से बच्चे होंगे कि संप्रदायवाद या कि दो से हो सकता है, लेकिन बोर्ड परीक्षा में यह अगर आपने जितने बच्चे ध्वंसावशेष किए हैं उनका सही माना गया है, ठीक है, तो आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न, वह सब बताइए जिसमें समास तथा उपसर्ग का प्रयोग हुआ हो। बहुत ही लाजवाब प्रश्न आज, आज का मॉडल पेपर बहुत ही बहुत वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए सभी लोग। वह शब्द बताइए जिसमें समास तथा उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। घात प्रतिशत, भारतवासियां, कर्मयोगियां या इनमें से कोई नहीं। तो वह शब्द दोस्तों जिसमें समास और प्रयोग दोनों का हुआ है वह इनमें से कोई नहीं है, ऐसा शब्द ही नहीं, यानी दिए गए विकल्पों में किसी भी दोनों में आपकी शर्त पूरी नहीं हो रही। घात प्रतिघात में भी समास उपसर्ग नहीं है, भारतवासियों में भी नहीं है, कर्मयोगियों में भी नहीं, इनके में समास और जो है उपसर्ग नहीं है, ठीक है, तो इनमें से कोई नहीं, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार के भी प्रश्न आते हैं, ठीक है, आप लोग ध्यान देना है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, इस गद्यांश से पूछा जा रहा है। प्रश्न यह है कि वह तत्सम शब्द बताइए जिसके साथ उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। ऐसा तत्सम शब्द बताइए जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों हों। मानवीय, मानवता, अधीर, विखंडित। तो दोस्तों विखंडित जो शब्द है, विख-, विखंडित जो तत्सम शब्द है, इसमें जो है आप लोग देख रहे हैं बी उपसर्ग हो जाएगा, ठीक है, बी आपका यहाँ पे उपसर्ग हो जाएगा, आप लोग देख पा रहे हैं। और इसके बाद प्रत्यय पूछा गया है, ठीक है, तो प्रत्यय खंड हो जाएगा। खंड यहाँ पे क्या है आपका प्रत्यय हो जाएगा, तो बी धन खंड बराबर क्या हो जाएगा, विखंडित हो जाएगा, ठीक है। तो खंड शब्द से जुड़ा हुआ है, तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि विखंडित एक ऐसा शब्द है, ऐसा तत्सम शब्द है जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। कर्म तत्पुरुष समास का उदाहरण इनमें से कौन है? और ये जो शब्द है आपके गद्यांश से लिए गए हैं, ठीक है, और ऐसे ही प्रश्न आएंगे एग्जाम में। तो कर्म तत्पुरुष समास का उदाहरण कौन सा होगा?
लोमहर्षक होगा, आत्मनिर्भरता, देशवासियों या सर्वाधिक। तो सभी बच्चे देशवासी पे जाएंगे कि कर्म तत्पुरुष सबसे पहले यहाँ होना चाहिए, लेकिन मैं बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों, कर्म जो तत्पुरुष समास का उदाहरण होगा वह लोमहर्षक होगा। क्यों होगा ये भी बता देता हूँ, क्योंकि जिस तत्पुरुष समास को विभक्ति कम की ओर संकेत करती है, विभक्ति जो है कम उसका हो जाए, तो वही आपका क्या होता है, कर्म तत्पुरुष समास होता है। ठीक है, जो विभक्ति कर्म की ओर क्या है संकेत करे, वह विभक्ति आपकी कर्म तत्पुरुष हो जाता है। तो लोमहर्षक जो है आपके कर्म की ओर संकेत कर रही है, तो लोमहर्षक आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम की पहचान करना है? स्वतंत्रता, श्रद्धा, दोनों या आज़ादी। तो त, आपके तत्सम शब्द कौन है, सभी लोग कमेंट करें इन सभी में से। तो तत्सम शब्द की पहचान, श्रद्धा भी आपका तत्सम शब्द है और स्वतंत्रता भी आपका तत्सम शब्द है। तत्सम शब्द वे शब्द कहलाते हैं दोस्तों जो संस्कृत से डायरेक्टली आपके हिंदी भाषा में उपयोग किए जाने लगते हैं, यूज किए जाने लगते हैं, वही आपके तत्सम शब्द कहलाते हैं। ठीक है, इसीलिए हमें क्या हो, संस्कृत की व्याकरण, संस्कृत की सारी, अगर आप हमने हिंदी के पढ़ लिया होता है तो हमारी जो सेकंड लैंग्वेज संस्कृत इंग्लिश है, तो जो संस्कृत जो सेकंड लैंग्वेज आपकी आती है, ठीक है, उसमें तो संस्कृत हमें इसलिए आसान होता है पढ़ना। ठीक है, क्योंकि हमें हिंदी आता है और हिंदी में जो वर्ण या शब्द यूज किए जाते हैं वह संस्कृत के होते हैं, तो उन्हीं को तत्सम शब्द बोला जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न यह कि दोस्तों इस गद्यांश का अध्ययन करना है और इस गद्यांश को अध्ययन करने के बाद हमें सही विकल्प को चयन करना है। आइए इस गद्यांश को छत्तीस से पाँच प्रश्न है इस गद्यांश में, सभी लोग देखेंगे ध्यानपूर्वक, इस गद्यांश को पढ़ लीजिए वीडियो पॉज करके। कुसुम शाम को मंदिर से दर्शन करते हुए गई, वह देर तक गीत गाती रही, उसे समय का पता नहीं था। आधी रात बीत गई, उसने सितार बजाई, फिर भी उसका मन लगा, उसने टहलना शुरू किया। रात किसी तरह कटी, सुबह उसके आंखें नींद से बोझिल हो रही थी, वह देर तक सोती रही। माँ ने आकर जगाया और कलेवा करने के लिए कहा। जैसे तैसे उठी, नहाई, साइकिल से कॉलेज के लिए चली गई। कॉलेज में उसकी सखी ने घी के पराठे खिलाए। कुसुम के संगीत प्रेम की कॉलेज में छात्र ही नहीं है। ठीक है, कुसुम के संगीत प्रेम की कॉलेज में छात्र नहीं, ये भी ध्यान रखना है। ठीक है, यानी कि गर्ल्स कॉलेज है। ठीक है, तो परिवार में मामा, चाचा, नाना, भाई बहन भी आपके क्या है, प्रशंसा करते हैं। ठीक है, ये आपका था क्या। अब इससे रिलेटेड हम आइए प्रश्न करते हैं। इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? शाम, रात, कलेवा, आंखें।
तो जो देखिए शाम शब्द है स्त्रीलिंग है, रात भी स्त्रीलिंग है और आंखें, ये तीनों जो शब्द है स्त्रीलिंग है, लेकिन कलेवा जो है ये आपका स्त्रीलिंग नहीं है। कलेवा जो है नित्य पुल्लिंग लिंग शब्द में आता है, ठीक है। कलेवा किस में आता है? पुल्लिंग शब्द में आता है। अगला प्रश्न देखते हैं। कुसुम शाम को घर गई, इस वाक्य में कौन सा काल आएगा? कुसुम शाम को घर गई, समान भूत है, है इसमें, आसन्न भूत है, पूर्ण भूत है या संदिग्ध भूत है? यानी कि सामान्य भूतकाल है, आसन्न भूतकाल है, पूर्ण भूतकाल है या आपका संदिग्ध भूतकाल है। कुसुम शाम को घर गई तो क्या हो जाएगा? समान भूतकाल में आएगा। क्यों आएगा दोस्तों? क्योंकि आप लोग जानते हैं जिन वाक्यों के अंत में या, आ, ई, ए हो वे समान भूतकाल के अंतर्गत अंतर्गत आते। समान भूतकाल की पहचान है ये, ये नोट कर लेंगे। जिस वाक्य में अंत में बड़ा या आए, बड़ा आ आए, बड़ी ई आए या ए आए, ठीक है, ये आपको नोट कर लेना, ए एड़ी वाला ए। तो ये अगर चार चीजें आ रही हैं आपके किसी भी शब्द के अंत में तो क्या हो जाएगा? समान भूतकाल के में उदाहरण में आ जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है। कारक चिन्ह के प्रयोग के बावजूद इनमें से किस शब्द का बहुवचन नहीं बनता? अगर किसी शब्द में हम कारक चिन्ह का प्रयोग करते हैं उसके बावजूद भी यह शब्द बहुवचन नहीं बनता। घी, गीत, सखी, घर। घर को बोला जा सकता है ये घरों, गीतों, सखियों, लेकिन घी को क्या बोलेंगे? घी को घियों बोलेंगे क्या? क्या कभी आपने घियों नाम सुना है? घी को घी बोलते हैं भैया, चाहे एक किलो घी हो, चाहे दस किलो घी हो, चाहे पचास किलो घी हो, उसको घी बोला जाता है। यानी अगर घी में कोई भी कारक चिन्ह का आप प्रयोग भी कर लेंगे, इसके बावजूद भी यह घी शब्द बहुवचन नहीं बनता है, ठीक है। तो घी शब्द नित्य एक ही वचन में आता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है दोस्तों कि इनमें से किस शब्द में लिंग नहीं बदलता है? चाचा, छात्र, साइकिल, मामा। चार शब्द हैं, इसमें बताइए किसमें, किस शब्द में आपका लिंग नहीं बदलेगा। तो सभी लोग जानते हैं भैया, साइकिल में लिंग नहीं बदलता है। कैसे? अब ये बॉयज अगर बोलेंगे कि लड़कों की साइकिल है, लड़कियों की साइकिल है, तो साइकिल ही बोलते हैं। तो साइकिल ऐसा शब्द है जिसका लिंग नहीं बदलता है, ये सभी लोग नोट कर लेंगे। नित्य आपका जो साइकिल शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है, ये भी नोट कर लेंगे। अगर शब्द आ जाए साइकिल शब्द, यह नित्य आपका स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सभी सेलेक्टेड प्रश्न है दोस्तों। सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो आज ये प्रण कर लीजिए कि वीडियो हम अंत तक देखेंगे, अंत तक देखेंगे और अपने आप को यहाँ पे प्रूव कीजिए आप आउट ऑफ 150 में कितना स्कोर कर रहे हैं, ठीक है। आज आपके लिए जायसवाल सर चेक कर रहे हैं आपका स्कोर क्या है, आपकी तैयारी क्या है, आपका लेवल क्या है, आज पूरा पता चल जाएगा। तो चलिए अगला प्रश्न देखिए, कौन सा शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? वह आपका दर्शन है, मन है, पराठा है या सितार है। सदैव आपका बहुवचन में प्रयुक्त होता है, वह आपको बताइए, वह शब्द बताइए। तो क्या वह दर्शन है? जी हाँ, बिल्कुल सही बात है।
दर्शन, आंसू, हस्ताक्षर, प्राण, ये जो शब्द हैं ये नित्य बहुवचन में आते हैं। नोट कर लीजिएगा आज ही, दिल और दिमाग खोलकर नोट कीजिए कि दर्शन, आंसू, हस्ताक्षर, प्राण, ये चार ऐसे शब्द हैं जो नित्य बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। आपको पता मुहावरे से भी प्रश्न आते हैं, तो कपटी मित्र के मुंह सही मुहावरा का अर्थ क्या होगा? दा काटी रोटी, आस्तीन का सांप, अक्ल की दुम या आपका आबनूस का कुंदा। तो कपटी मित्र के लिए जो मुहावरा होता है सभी लोग जानते हैं आस्तीन का सांप होता है। ठीक है, जब भी दांत का कांटी रोटी जो होता है, दांत काटी रोटी यह किसका मुहावरा है? यह घनिष्ठ मित्रता का है। दांत काटी रोटी यह घनिष्ठ मित्रता का है, आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, यह आपके एग्जाम में आ सकता है और ये पूछा गया है, इसीलिए आपको कॉम्बिनेशन में, ठीक है, ये आपके संभावित प्रश्न हो सकते हैं, संभावित आपका गद्यांश पद्यांश हो सकता है। इंद्रियों को जीतने वाले को एक शब्द में क्या कहते हैं? दूरदर्शी, दत्तचित्त कहते हैं, कुशाग्र बुद्धि कहते हैं या जितेंद्रिय कहते हैं। तो सभी मेरे प्यारे मित्र बचपन से आप लोग ग्रामर व्याकरण पढ़ते आ रहे हैं तो सभी लोग जानते हैं इंद्रिय को जीतने वाले को जितेंद्रिय कहते हैं और जो आगे दूर की सोचता हो उसे दूरदर्शी कहते हैं। ये दोनों आप बातें नोट कर लीजिए। इंद्रिय को जीतने वाले को जितेंद्रिय, जो आगे की सोचता हो उसे दूरदर्शी, और किसी काम को चित्त लगाकर करना, कहते हैं ना ये बहुत आर मन चित्त लगाकर, जैसे आप ये वीडियो मन चित्त लगाकर देख रहे हैं तो यह जो कार्य कर रहे हैं ये आपका दत्तचित्त कार्य कहलाएगा एक शब्द में अगर बोला जाए तो। और जिसकी बुद्धि कुशा की नोक के समान तीखी हो, जिसकी बुद्धि जो है, आपने कुशा देखा होगा जो पंडितों में, ठीक है, जब पूजा पाठ कराया जाता है कुशा पहनने को दिया जाता है, उस कुशा की बात कर रहा हूं। तो जिसकी बुद्धि कुशा की नोक के समान तीखी होती है उसे कुशाग्र बुद्धि बोला जाता है। तो आप लोगों ने चारों देख लिया कि एक, एक वाक्य वाले में आ सकते हैं और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो बहुत से कम बच्चे जानते हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी नॉर्मल तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन ऐसे प्रश्न ला रहे हैं जो काफ़ी लोग कम जानते हैं, तो यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए संधि से प्रश्न ले रहे हैं। पवन का संधि विच्छेद क्या होगा? पाधन अवन, पाधन वन, पोधन अन या पौधन अन। तो मैं बता देता हूं तीसरा होगा या चौथा होगा, कौन सही है। वीडियो पॉज करें और अपने आप को चेक करें, वीडियो पॉज करें और अपने आप को चेक करें। सभी मित्रों को जय हिंद दोस्तों, आज चेक करिए अपने आप को। जी हाँ, सही ऑप्शन होगा पोधन अयन। पोधन अन बराबर पवन होता है, यह अयादि स्वर संधि का उदाहरण है। अयादि स्वर, स्वर संधि की पहचान क्या है? यदि ए आई ओ औ के बाद कोई भी भिन्न स्वर आए तो ए का आय हो जाता है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं ए का आय हो जाएगा, आय का आय हो जाता है और ओ का अ हो जाता है और अ का आ हो जाता है। ये अयादि स्वर संधि का उदाहरण है। इससे रिलेटेड अगर प्रश्न आएगा आपसे बन जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। हर प्रश्न इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है और राष्ट्र हित में शिक्षा की बात करते हैं, इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देंगे। मेरे सभी प्यारे मित्र, आप लोग सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, एक बात दिल से कमेंट कीजिएगा, बताइए ये क्लास कैसी है। इत्यादि शब्द में कौन सी संधि होगी? सभी मेरे प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, इत्यादि शब्द में कौन सी संधि होगी? यण संधि, वृद्धि स्वर संधि, गुण स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि। तो इत्यादि की बात कर रहे हैं तो यण संधि होगा। क्यों होगा? क्योंकि ई और आ मिलके जब आपका इत्यादि बन जाता है, छोटी ई और या मिलके यानी कि यण संधि होगा, इति आदि, इति धन आदि बराबर इत्यादि होता है। यदि ई ई उ उ और ऋषि के बाद कोई भी भिन्न स्वर आए तो ई का क्या हो जाता है? ई का या हो जाता है, ठीक है, उ का वा हो जाता है। अगर उ छोटा उ बड़ा उ मिलके वा में परिवर्तित हो जाता है, आधा वा में, और ऋषि जो है आधा रा में परिवर्तित हो जाता है, और छोटा ई और बड़ी ई मिलके छोटा या में परिवर्तित हो जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बता देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल देखिए, यदि अपि बराबर यद्यपि होता है, ये भी आपके उदाहरण आ सकता है, ये यण स्वर संधि का उदाहरण है। निधन ऊन न्यून, ये भी आपके यण स्वर संधि का उदाहरण है, ठीक है। और दीर्घ संधि का क्या है? जो सवर्ण स्वर मिलकर दीर्घ हो जाए उसे क्या है? दीर्घ स्वर संधि कहते हैं। जैसे आपका महाधनशय, महाशय, अन्नधन अभाव, अभाव है, ठीक है। और गुण स्वर संधि किसे कहते हैं? यदि छोटा आ बड़ा आ के बाद छोटा ई बड़ी ई छोटा उ बड़ा उ ऋषि आए तो दोनों मिलकर ए ओ आर में परिवर्तित हो जाए तो गुण स्वर संधि है। ये नोट कर लेना, ए ठीक है और आर और ओ, ए ओ आर, ये तीन आपको वर्ड नोट कर लेना है, आपका गुण संधि कंप्लीट। यानी कि चंद्रधन उदय चंद्रोदय हो गया, आ उ मिलके ओ में बन गया, गंगाधन ऊर्मी आ उ मिलके ओ में बन गया, गंगोरी बन गया, तो आपका क्या हो जाएगा? गुण स्वर संधि हो जाएगा। और वृद्धि स्वर संधि में क्या होता है? एका एकाएक एकाएक हो जाएगा, परमोजस्वी परमोजस्वी हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है दोस्तों, प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि तरण शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? सूर्य होगा, सूर्य का दिनकर, भास्कर, दिवाकर होता है, नाम, नदी, युवती। तो तरण शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? सूर्य हो जाएगा।
ठीक है, सूर्य के सभी नाम बता देता हूं क्या क्या है, बहुत सारे नाम है दोस्तों, बहुत सारे नाम है। रवि, भानु, दिनकर, दिवाकर, भास्कर, प्रभाकर, सविता, पतंग तथा आदित्य, ये सभी आपके सूर्य के हैं। नदी के पर्यायवाची सरिता, निर्झरणी, तरंगनी, पायस्विनी, तरनी, स्रोतस्विनी, लहरी, लहरी, आपगा, सरी, तरंगवती, निगनगा, लरमाला, निदिया, ताटिया, ये सभी नदी के पर्यायवाची हैं। और युवती के पर्यायवाची कौन कौन होते हैं? सुंदरी, श्यामा, किशोरी, तरुणी, नवयौवना, नवोढ़ा, नवनियुवती तथा रमणी, ये सभी क्या है? युवती के पर्यायवाची हैं। ठीक है, अगर नाम के पर्यायवाची देखें, ठीक है, नाम का क्या होता है? ख्याति, बड़ाई, कीर्त, यश, प्रसिद्ध, मशहूरी, शोहरत, ये सभी क्या है? नाम के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? द्विगु समास का उदाहरण बताइए। देखिए, द्वंद्व समास होता है जहां पर दोनों शब्द, दोनों पद प्रधान होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पे द्वंद्व समास होता है, और द्विगु समास वहां होता है जहां पे संख्यावाचिक होती है। तो देखेंगे माता पिता, यह आपके द्वंद्व समास का उदाहरण है। यथाशक्ति पीताम्बर हो गया, लेकिन नवग्रह जो दिया है, नवग्रह आपका क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। यानी नौ ग्रहों को समूह को हम नवग्रह बोलते हैं, तो समूह यानी कि आपका संख्यावाचक आ गया नौ, तो आपका द्विगु समास हो जाएगा। और जिस समास का प्रथम पद संख्यावाचक हो, जिस उसे क्या होता है? एक समुदाय का बोध होता है। भैया कोई संख्यावाचक तो एक ही समुदाय से संबंधित होगा। अगर का ये बना दिया कि चालीस बच्चे बैठे हैं, ठीक है, तो चालीस बच्चे मतलब एक समूह कहला गया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, तो आप जैसे नौ ग्रह है तो आपके क्या हो जाएगा, सभी लोग जानते हैं द्विगु समास हो जाएगा। और यथा यथाशक्ति यानी कि अव्ययीभाव समास हो जाएगा, शक्ति के अनुसार अव्ययीभाव होगा। माता पिता, माता और पिता द्वंद्व समास होगा। और पीताम्बर कर्मधारय होगा, यानी पीत है अंबर जिसका, पीला है अंबर जिसका, अर्थात विष्णु भगवान, ठीक है, तो यह कर्मधारय समास कहलाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं दोस्तों, फटाफट कमेंट कीजिए। छह होते हैं, पांच होते हैं, सात होते हैं, चार होते हैं। तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं आइए देख लेते हैं। सर्वनाम के छह भेद कौन कौन से होते हैं ये भी जान लीजिए, हर बात डिटेल के साथ हो गई क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। दोस्तों सर्वनाम उस विकारी शब्द को कहते हैं जो पूर्वापर संबंध से किसी भी संज्ञा के बदले आता है। किसी भी संज्ञा के संज्ञा जो होता है उसके बदले जो आता है उसे ही सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं: पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक। ये सर्वनाम के छह भेद होते हैं। आज जान लीजिए डिटेल के साथ, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि है। तो इसी बात पे वीडियो लाइक कर देंगे मेरे प्यारे मित्र। अगर मैं दिल से पढ़ाता हूँ, दिल से मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, सपोर्ट करें दोस्तों। सभी मित्रों को welcome, अभिनंदन है। और अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं।
बिल्ली छत से कूद पड़ी में कौन सा कारक होगा? बिल्ली छत से कूद पड़ी, ठीक है, अगर ये घर बना हुआ है और ये छत है, यहाँ से बिल्ली नीचे कूद पड़ी तो ये छत से अलग हो गई, तो अलग होने के अर्थ में कौन सा कारक होता है? अपादान कारक होता है, सभी लोग जानते हैं। ठीक है, बिल्ली छत से कूद पड़ी वाक्य में अपादान कारक होगा, क्योंकि संज्ञा के जिस रूप में पृथक करत यानी अलगाव का बोध हो उसे अपादान कारक कहते हैं। हिंदी में कारक आठ प्रकार के होते हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पर। हर कारक की मैं आपको बताऊंगा। कर्ता का होता है विभक्ति ने, कर्म का होता है को, करण का से के द्वारा के साथ, संप्रदान के लिए और को ये विभक्ति होता है, चिन्ह होता है, अपादान से पृथक के अभीष्ट में, ठीक है, संबंध में का की के रा री रे ना नी ने होता है, और अधिकरण में पर। ये आपके हिंदी में आठ कारक होते हैं और विभक्ति ये कारक चिन्ह है, सभी लोग देख लीजिए। हो सकता है आप सभी लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ये आपका रिपीट हो गया, ठीक है। संबोधन में हे, जो, अरे, अरी, अरा होता है, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया दोस्तों, अंधे के हाथ बटेर लगना, यह लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? अंधे के हाथ बटेर लगना, बिना ताकत की प्राप्ति, बिना मेहनत के ही उपलब्धि होना, बिना आंख के प्राप्त होना, बिना आंख के पक्षी को मारना। तो अंधे के हाथ बटेर लगने का अर्थ है बिना मेहनत के ही उपलब्धि होना, ठीक है। अंधा व्यक्ति उसको दिखाई नहीं देता, उसको बटुआ लग जाए, बहुत पैसा मिल जाए, तो क्या हो जाएगा? बिना मेहनत के उसको उपलब्धि हो जाना, ठीक है। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है फिफ्टी नंबर प्रश्न है। अभी आपको वन फिफ्टी क्वेश्चन करना है, इसलिए बोल रहा हूँ आज कमर कस लेना है, क्योंकि आज हमें देखना है भैया आप का स्कोर क्या है। चलिए इस प्रश्न को देखते हैं। छात्रों ने परिश्रम किया, वे उत्तीर्ण हो गए, इस वाक्य का मिश्र वाक्य में रूपांतरण करना है, ठीक है। छात्रों ने परिश्रम किया, वे उत्तीर्ण हो गए, इसको मिश्र वाक्य बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? तो मिश्र वाक्य कैसे बनाएंगे? जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, यह आपका मिश्र वाक्य में रूपांतरण हो गया। छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, इसको मिश्र वाक्य में बनाएंगे तो जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, यह आपका मिश्र वाक्य हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों वे उत्तीर्ण हो गए यह प्रधान उपवाक्य कहलाएगा, और जिन छात्रों ने परिश्रम किया यह विशेष उपवाक्य कहलाएगा। अतः मिश्र वाक्य में परिवर्तन करने के लिए पहले प्रधान उपवाक्य ज्ञात करते हैं। तो प्रधान उपवाक्य क्या हो गए? वे उत्तीर्ण हो गए। फिर इसके बाद कोई भी आश्रित उपवाक्य ज्ञात किया जा सकता। पहले हम प्रधान उपवाक्य जो होता है उसको खोज करते हैं, ठीक है। तो जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, और प्रधान वाक्य को मिश्रित वाक्य में अंत में हम कर देते हैं, वो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अब आपके पेडागॉजी के प्रश्न देख लेते हैं, शिक्षण शास्त्र के प्रश्न देखेंगे क्या है। योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक कौन है? तो सभी लोग जानते हैं योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक डब्ल्यू एच किलपैट्रिक माने जाते हैं। योजना शिक्षण विधि के प्रवर्तक किलपैट्रिक माने जाते हैं। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा।
दोस्तों, किलपैट्रिक ने योजना विधि द्वारा बालकों को अधिगम कराने पर बल दिया। योजना शिक्षण विधि का मूल आधार जॉन डीवी की विचारधारा है, लेकिन किलपैट्रिक ने इसे व्यवस्थित रूप से प्रदान किया, इसलिए किलपैट्रिक को इसका प्रवर्तक माना जाता है। आइए देखेंगे अगला प्रश्न। <clears throat> Video को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि सबका साथ सबका विकास शिक्षा सर्वोपरि है, सिलेक्शन सर्वोपरि है। और प्रश्न यह है, प्रश्न यह है दोस्तों, भाषा शिक्षण के सिद्धांत हैं। जो आपकी भाषा शिक्षण है इसके सिद्धांत, प्रेरणा का सिद्धांत है, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत है, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत है, या भाषा शिक्षण के ये सभी सिद्धांत हैं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? भाषा शिक्षण के सिद्धांत प्रेरणा का सिद्धांत भी है, कि क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत भी है, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत है, उपयुक्त सभी हो जाएगा। सभी दोस्तों को welcome, अभिनंदन है दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम है। एनर्जी डाउन नहीं करना है, क्योंकि इंकलाब जिंदाबाद दोस्तों। हमेशा आपने एक नारा सुना होगा कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। आज आपसे जायसवाल सर कर रहे हैं, आप लोग सपोर्ट करें, लाइक सब्सक्राइबर करें, मैं आपको सिलेक्शन दूंगा। जी हाँ दोस्तों, सभी को नमन है। प्रश्न आ चुका है कि भाषाई कौशलों का, भाषाई कौशलों तथा सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये चार भाषा के कौशल है महत्वपूर्ण। पहला कौशल सुनना, दूसरा बोलना, तीसरा पढ़ना, चौथा लिखना, ये चार महत्वपूर्ण कौशल होते हैं। तो भाषाई कौशलें तथा ये सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना का विकास किस कक्षा तक पूर्ण हो जाना चाहिए, क्योंकि आप लोग शिक्षक बनने जा रहे हैं, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है यह प्रश्न, यह जानना भी महत्वपूर्ण है। तो भाषाई कौशल की जो ये चार कौशल है, यह विकास किस कक्षा तक पूर्ण हो जाता है? कक्षा दो तक, कक्षा तीन तक, कक्षा पाँच तक, कक्षा आठ तक। सभी लोग कमेंट करेंगे। लाजवाब प्रश्न है, लाजवाब तैयारी है एकदम यहाँ पे, क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। तो इसका प्रश्न, इसका आंसर क्या हो जाएगा? कक्षा पाँच तक। भाषाई कौशल में सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये जो चार महत्वपूर्ण कौशल है दोस्तों, विकास के कक्षा पाँच तक पूर्ण हो जाना चाहिए, क्योंकि भाषा शिक्षण में न्यूनतम अधिगम स्तर में इन चारों कौशलों को पूर्ण करने का लक्ष्य होता है। ठीक है दोस्तों, आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। छात्र की मौखिक अभिव्यक्ति की योग्यता का मूल्यांकन करते समय निम्न में से आवश्यक है। अगर आप शिक्षक हैं, अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, ये बताइए, जब आप छात्र की मौखिक अभिव्यक्ति की योग्यता का मूल्यांकन करेंगे तो उस समय जो होगा आपके लिए क्या आवश्यक होगा? शुद्ध उच्चारण, उचित गति, व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग या ये सभी। तो छात्र की मौखिक अभिव्यक्ति की योग्यता का मूल्यांकन करते समय आपके लिए जो आवश्यक होगा, हर शिक्षक हर शिक्षिका के लिए जो आवश्यक होगा वह उचित गति भी है, शुद्ध उच्चारण भी है और व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग भी है, यानी उपरोक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है।
श्रवण कौशल को विकसित करने के लिए उपयुक्त प्रणाली कौन मानी जाती है? श्रवण कौशल को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। श्रवण कौशल को विकसित करना है तो उपयुक्त प्रणाली कौन सी है? व्याख्या प्रणाली, तुलना प्रणाली, गीत प्रणाली या खेल प्रणाली, ठीक है। तो श्रवण कौशल को विकसित करना है दोस्तों तो उपयुक्त प्रणाली आपकी खेल प्रणाली होगी, क्योंकि चिड़ियाघर, तीतर उड़ तथा जल थल जैसे जो ये खेल होते हैं दोस्तों, ये खेल का श्रवण कौशल में विकसित होता है। आपने तीतर उड़ सुना होगा, तीतर उड़, कौवा उड़, ये सारे खेल आपने बचपन में खेला भी होगा, ठीक है। चिड़िया उड़, ठीक है, आपने गेम खेला होगा। आ, एक ये भी है जल थल जैसे खेल होते हैं, ठीक है। तो ये श्रवण कौशल को विकसित करते हैं। तो आपका खेल प्रणाली जो होता है श्रवण कौशल को विकसित करने का उपयुक्त प्रणाली होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न पत्र निर्माण करने से पूर्व निम्न में से किस प्रपत्र को तैयार करना आवश्यक होता है? अगर आप शिक्षक हैं, शिक्षिकाएं हैं, अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, ये बताइए जब आप प्रश्न पत्र का निर्माण करेंगे तो उससे पहले किस प्रपत्र को तैयार करना आवश्यक होता है? पूरक पुस्तक, ब्लूप्रिंट, पाठ्यक्रम, प्रश्नों के उत्तर। तो सभी लोग जानते हैं ब्लूप्रिंट तैयार करना सबसे आवश्यक होता है, क्योंकि ब्लूप्रिंट वह खाका होता है जिसमें प्रश्न पत्र को इस प्रकार की संतुलित किया जाता है कि वह प्रत्येक उद्देश्य की पूर्ति हेतु समुचित एवं पर्याप्त हो। अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न यह है कि श्रव्य सामग्री नहीं है, छायाचित्र, दूरदर्शन, ड्रामा, चलचित्र। तो श्रव्य दृश्य सामग्री कौन नहीं है? यानी श्रव्य यानी सुनाई देना, दृश्य यानी दिखाई देना, सुनना सुन यानी कि हमें सुनाई भी दे और दिखाई भी दे, ऐसी सामग्री आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए दूरदर्शन दिखाई भी देता, सुनाई भी देता है। चलचित्र जो होता है वो दिखाई और सुनाई भी देता है। जो ड्रामा किए जाते हैं वो भी सुनाई और दिखाई भी देता है। लेकिन जो छायाचित्र होती है, छायाचित्र में यह दोस्तों फोटो केवल दृश्य सामग्री होती है। छायाचित्र क्या है? यह केवल आपके दृश्य सामग्री में आएगी, श्रव्य में नहीं आएगी। तो इसलिए श्रव्य दृश्य सामग्री में आपका छायाचित्र नहीं आएगा, यह केवल दृश्य सामग्री के उपकरण में ही आएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। वीडियो लाइक करते जाएंगे मेरे सभी प्यारे मित्र। अगला प्रश्न आ चुका है, जिन्होंने पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करना मत भूल, मत भूलेगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये क्लासेज आपके सिलेबस के आधार पर चल रही हैं। और ये मॉडल पेपर अंत तक देखिए, दिल से देखिए और आज चेक करिए आउट ऑफ 150 में कितना स्कोर कर रहे हैं। चलिए प्रश्न यह है, मौखिक अभिव्यक्ति कौशल का विकास करने का सशक्त माध्यम कौन होता है? जो मौखिक अभिव्यक्ति होती है, मौखिक अभिव्यक्ति के कौशल का विकास करने का सशक्त माध्यम विद्यालय पत्रिका होगा, नाटक होगा, वाद विवाद होगा या क्विज कार्यक्रम होगा।
तो दोस्तों मौखिक अभिव्यक्ति कौशल का विकास करने में जो सशक्त माध्यम होगा, साधन होगा, वह वाद विवाद ही होता है। ठीक है, आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। मूल्यांकन का आवश्यक उदाहरण कौन है? वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता, उपरोक्त सभी। तो सभी लोग जानते हैं मूल्यांकन का आवश्यक उदाहरण आपका विश्वसनीयता भी है, वस्तुनिष्ठता भी है, वैधता भी होनी चाहिए, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं। वीडियो लाइक शेयर करते जाएंगे मेरे सभी प्यारे मित्र, क्योंकि आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। मैं हर शिक्षक को नमन करता हूं, क्योंकि शिक्षक जो होते हैं राष्ट्र निर्माण में सबसे बड़ा योगदान उन्हीं का होता है। तो हर भाई बहन, हर बंधु, हर शिक्षक बंधु का welcome है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से उपलब्ध परीक्षण निर्माण का चरण नहीं है। सभी लोग कमेंट करेंगे। उपलब्ध परीक्षण निर्माण का चरण शैक्षणिक उद्देश्यों को लिखना, छात्रों की कमियों के कारण की जानकारी प्राप्त करना, प्रश्न निर्माण करना या समंकन योजना तैयार करना। तो उपलब्ध परीक्षण निर्माण का चरण जो होता है वह छात्रों की कमियों के कारणों की जानकारी प्राप्त करना, यह उपलब्ध परीक्षण में नहीं आएगा। ठीक है, अगर हमें उपलब्धि पाना है तो शैक्षणिक उद्देश्यों को लिखें, प्रश्न निर्माण करें, समंकन योजना तैयार करें, ये तीनों चीज़ें जो उपलब्ध परीक्षण निर्माण के चरण हैं। ठीक है, छात्रों की कमियों को प्राप्त करना यह उपलब्धि का नहीं है, यह आपके नैदानिक, ठीक है, नैदानिक परीक्षण का चरण हो जाता है। जो छात्र होते हैं उनको कमियों की जानकारी प्राप्त करना यह आपके नैदानिक परीक्षण के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, वीडियो लाइक शेयर करते जाएंगे। और आज पता चलिए दोस्तों, अब बारी आती है आपके मैथ सब्जेक्ट की बारी आती है। तो हम यहाँ पे गणित शुरू कर रहे हैं। गणित के बेहतरीन यहाँ पे कंसेप्ट बेस्ड पेडागॉजी के प्रश्न देंगे कि तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, और इसके पहले मैं प्रश्नों को शुरू करूं, एक रफ या कॉपी पेन लेके बैठ जाएं मेरे सभी प्यारे मित्र। अगर सिलेक्शन पाना चाहते हैं, दिल से पढ़ाई कर रहे हैं, तो मेरा एक आग्रह आप सभी लोगों से, पेन और कॉपी ले लें। जो प्रश्न है इस सभी को, जो प्रश्न है आप वीडियो पॉज करें, स्वयं प्रश्न को सॉल्व करने की कोशिश करें, जो आपको उत्तर है इसके बाद वीडियो प्ले करें, फिर देखें कि इसका आंसर क्या होगा। इससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा, आपके लिए प्रैक्टिस होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। साथ ही साथ वीडियो लाइक कर देंगे मेरे सभी प्यारे मित्र। पहला प्रश्न है, सात क्रमागत विषम पूर्ण संख्याओं का योगफल 133 है, तो न्यूनतम विषम पूर्ण संख्या होगी। दोस्तों सात क्रमागत विषम पूर्ण संख्याएं, ठीक है, पूर्ण संख्याएं हैं लेकिन विषम पूर्ण संख्याओं का योगफल 133 है, तो न्यूनतम विषम पूर्ण संख्या होगी। आइए इसका उत्तर देखते हैं। वीडियो पॉज कर लेंगे सभी लोग, अपने आप में सॉल्व कीजिए, इसके बाद प्ले करके आंसर देखिए। देखिए दोस्तों, सात क्रमागत विषम संख्याओं के पूर्ण संख्या का योगफल पूछा गया, तो प्रश्नानुसार ठीक बीच वाली विषम संख्या का योग लेंगे, क्योंकि सात है तो बीच वाली संख्या का योग ले लेंगे, यानी योग बटे सात होगा।
यानी एक सौ तैंतीस बटे सात होगा, यानी उन्नीस आ गया। तो न्यूनतम विषम संख्या क्या होगी? उनतीस माइनस दो माइनस दो माइनस दो होगी, यानी कि उन्नीस माइनस छः बराबर तेरह हो जाएगा। अब आपने सोचा होगा कि ये न्यूनतम विषम संख्या उनतीस क्यों ले रहे हैं, ठीक है, आप लोग तो यही सोच रहे होंगे, लेकिन समझिए दोस्तों, सात क्रमागत विषम पूर्ण संख्याओं का योगफल पूछा है, ठीक है, तो ठीक बीच वाली विषम संख्या बराबर क्या हो जाएगा? योग बटे सात हो जाएगा, ठीक है। तो योग विषम कितनी विषम संख्याएं? सात हैं, तो एक सौ तैंतीस बटे सात कर लेंगे। योग आपका दिया, योगफल एक सौ तैंतीस है, तो आपका उन्नीस यहाँ पे प्राप्त हो गया। अब न्यूनतम विषम संख्या कौन है? तो उनतीस आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है, क्या हो जाएगा? उनतीस आपकी न्यूनतम विषम संख्या कहलाएगी। अब ये है कि दो दो माइनस क्यों किए तीन बार, ठीक है, क्योंकि हमने क्या है ठीक बीच वाली विषम की संख्या ली है, ठीक है, तीन संख्याएं ना होगी, ये बीच वाली संख्या हो गई मान लीजिए, ठीक है, न्यूनतम। इसके बाद हमें बीच वाली संख्या भी निकालना है ना, तो उनतीस माइनस दो माइनस दो कर लेंगे, तो हमारी संख्या जो ये उन्नीस आई है, ठीक है, उन्नीस में क्या करेंगे, माइनस छः कर लेंगे तो तेरह आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो न्यूनतम विषम संख्या पूर्ण संख्या आपकी क्या हो जाएगी, तेरह आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, आठ से प्रारंभ होने वाली तथा छह पर अंत होने वाली आठ अंकों की बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी संख्या का अंतर बताइए। आठ से प्रारंभ होने वाली, छह पर अंत होने वाली, आइए देखते हैं। आठ से प्रारंभ होने वाली, छह पर अंत होने वाली आठ अंकों की, आठ अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या यह होगी, आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है, स्क्रीन पर। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़ में, ठीक है, आठ करोड़ निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ छियानवे। यह आठ से प्रारंभ होने वाली, छह पर अंत होने वाली आठ अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। दूसरा क्या है, आठ से प्रारंभ होने वाली, छह पर अंत होने वाली आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन होगी, आठ जीरो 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 हो जाएगी, ठीक है। अब इन दोनों का अंतर पूछा है तो अब तो सिंपल सी बात है, इसको माइनस, इसमें आप माइनस कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे।
ठीक है, आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए मैं आपको इसके नीचे करूँगा तो छः में छः जाएगा तो जीरो लास्ट में आएगा एक, ठीक है, इसके बाद नौ नौ आएंगे, क्योंकि जीरो बाद छः है, छः में लास्ट में यहाँ पे शून्य भी आएगा। ठीक है, तो आपका कौन सा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। दो सौ और तीन सौ के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो तेरह से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं? दो सौ तीन सौ के बीच इतनी, ए, कितनी संख्याएं जो तेरह से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं? दोस्तों यहाँ एक से दो तक, ए, दो सौ तक के बीच उन संख्याओं की संख्या जो तेरह से विभाजित हो जाती हैं बराबर पंद्रह है। तो एक से तीन सौ तक के बीच उन संख्याओं की संख्या जो तेरह से विभाजित हो जाती हैं तेईस हैं। अतः दो सौ तीन सौ के बीच उन संख्याओं की संख्या होगी जो तेरह से विभाजित हो जाएंगी, तेईस में से पंद्रह माइनस कर लेंगे, आठ आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक सौ से दो सौ तक के बीच जो तेरह से विभाजित हो जाएं उनकी संख्याएं पंद्रह हैं, और एक सौ से तीन सौ तक देखा जाए उनकी संख्याएं कितनी है, तेरह से विभाजित हो जाएं वो तेईस हैं। अतः हमें दो सौ तीन सौ के बीच में निकालना है, तो एक सौ एक से लेके जो तीन सौ तक है इसे माइनस कर लेंगे, क्या है एक से दो सौ तक, तो दो सौ के तीन सौ के बीच हमारी संख्या निकल आएगी, यानी तेईस माइनस पंद्रह करेंगे, आठ हमारा आंसर आ जाएगा। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे, यानी सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न लाजवाब है, समझिएगा इस प्रश्न को। कौन सी संख्या सात से विभाज्य नहीं है? देखिए प्रश्न यह आता है विभाज्य है, लेकिन यहाँ पे बताना आप लोगों को कौन सी संख्या सात से विभाज्य नहीं है। तो पहले हमें इसका सोलूशन निकालना पड़ेगा कि कौन कौन सा भाज्य है कौन नहीं है। देखिए किन्हीं तीन अंकों को दो बार पुनरावृत्ति होने पर वह संख्या सात से विभाज्य होता, हो जाती है, नोट कर लेंगे। अगर कोई भी संख्या है तीन बार पुनरावृत्ति हो रही है तो वह संख्या सात से विभाजित हो जाती है। जैसे यहाँ पे देखिए इन, ठीक है, पाँच लाख तेरह हज़ार पाँच सौ तेरह को सात से विभाजित करते हैं तो ये संख्या प्राप्त होती है। इसी प्रकार ठीक है एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह को सात से विभाजित करते हैं तो ये आपको प्राप्त होती है। इसी प्रकार ठीक है दो लाख तैंतीस हज़ार दो सौ तैंतीस को जब विभाजित करते हैं सात से तो ये संख्या प्राप्त होती है। यानी उपर्युक्त संख्याएं सात से विभाज्य हैं, जबकि तेईस तेईस में दो अंकों की पुनरावृत्ति हुई है। इसमें देखेंगे आप लोग, ठीक है, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री दो बार पुनरावृत्ति हो रही, अतः यह सात से पूर्णतः विभाज्य नहीं होगा, क्योंकि मैंने क्या बताया था, किन्हीं तीन अंकों की दो बार पुनरावृत्ति होने पर संख्या सात से विभाज्य होता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, तेईस तेईस में दो अंकों की पुनरावृत्ति हुई है। मैंने क्या बताया था, तीन अंकों जब होते हैं तीन अंकों की दो बार पुनरावृत्ति हुई, लेकिन यहाँ पे क्या है, दो अंक हो रहे हैं। ठीक है, दो अंकों में पुनरावृत्ति हो रही है, इसलिए सात से पूर्णतः विभाज्य नहीं होगी। तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा, तेईस तेईस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ठीक है, ये तीनों आपकी विभाजित हो रही हैं, आप लोगों ने देख पा रहा हो। ठीक है, तीनों सात से विभाजित हो पा रही हैं, लेकिन तेईस तेईस आपकी नहीं हो पा रही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों, इनको आरोही क्रम में सजाना है, आरोही क्रम में, सॉरी दोस्तों, आरोही क्रम में सजाना है। ठीक है, बढ़ते क्रम में हमें सजाना है। तो ऑप्शन देखिए कोई भी ऐसा नहीं दिया हुआ है। क्यों नहीं दिया है? देखिए, चूंकि सभी प्रकार का हर समान है, यानी हम नीचे देखेंगे तो सभी में हर समान आपको दिखेंगे, इसलिए क्या है आपका ये क्रमशः वो भिन्न सबसे बड़ा होगा जिसका अंश क्रमशः बड़ा हो। अंश बड़ा है तो वह बड़ी भिन्न हो जाएगी। तो इनमें से कोई ऐसा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं दिया था, इसलिए आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। तीन मित्र राहुल, राकेश, नयन अठारह हजार में एक रेडियो कैमरा किराए पर लेता है। तीनों ने साढ़े तीन घंटे, छः घंटे, ढाई घंटे उसका उपयोग करता है। यानी राहुल साढ़े तीन घंटे, राकेश छः घंटे, नयन ढाई घंटे उसका उपयोग करता है। तो राहुल कितना किराया भुगतान करेगा? प्रश्नानुसार देखिए, प्रति घंटा लगने का किराया क्या है? अट्ठारह सौ रुपये लिया गया। ठीक है, तीनों ने, एक ने साढ़े तीन घंटा यूज किया, एक ने छः घंटे, एक ने ढाई घंटे। टोटल हमने यहाँ पे निकाल लिया, टोटल अठारह सौ है और इनका हमने दो तीन छः एक सात बटे दो हो जाएगा। ठीक है, दो दूनी चार एक पाँच बटे दो हो जाएगा। दो हमने यहाँ पे क्या लिया, एलसीएम लिया और हमने टोटल यहाँ पे हल किया तो अठारह सौ बटे बारह आ गया, बराबर कितना हुआ, एक सौ पचास रुपये हुआ। यानी राहुल को लगा किराया कितना हो जाएगा, एक सौ पचास गुणे तीन सही एक बटा तीन। कितने समय देखा, इतने समय, तो हमने इतने विभाजित कर दिया। ठीक है, और राहुल को लगा किराया कितना हो जाएगा, तीन सही एक बटे तीन यानी सात बटे दो, तो एक सौ पचास गुणे सात बटे दो करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, सभी लोग बताएं। एक सौ पचास से सात से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, ठीक है, एक हज़ार पचास हो गया। तो एक सौ एक हज़ार पचास को दो से विभाजित करेंगे तो पाँच सौ पच्चीस हो जाएगा। तो प्रश्न क्या पूछा गया था कि राहुल को कितना किराया देना है, तो राहुल को कितना किराया देना, पाँच सौ पच्चीस रुपये देना। अगर यहीं पर पूछा जाता कि राकेश को कितना देना, राकेश ने छः घंटा देखा था, तो हम लोग यहाँ पे क्या करते, एक सौ पचास गुणे छः कर देते, तो कितना आ जाता है, एक सौ पचास। ठीक है, तो यहाँ पे नौ सौ किराया किसका होता, नौ सौ किराया किसको देना पड़ता, यहाँ पर राकेश को देना पड़ता। अगर यहीं पे नयन का पूछा जाए तो नयन का कितने ढाई घंटे देखा है ना दोस्तों नयन ने, तो हम क्या करते, एक सौ पचास गुणे दो सही एक बटे दो को कितना लिख सकते हैं, दो सही एक बटे दो को पाँच बटे दो, तो यहाँ हम पाँच बटे दो कर देते। ठीक है, दो से इसको काट देते, कितना आ जाए, पचहत्तर गुणे पाँच करिए, पचहत्तर गुणे पाँच करिए, उतना आपको किराया देना पड़ेगा। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं।
वैसे बड़ी बड़ी संख्या जिसमें 122 और 243 को भाग देने पर क्रमशः दो तथा तीन शेष रहते हैं, वह संख्या कौन सी होगी? दोस्तों प्रश्नानुसार देखिए, वह संख्या जिसमें वह बड़ी से बड़ी संख्या जिस 122 और 243 को भाग देने पर क्रमशः दो तथा तीन शेष, तो शेष कितना बचता है? दो और तीन बचता है, ठीक है। तो 122 में हमने दो किया, 120 आ गया, दो सौ तिरालीस में तीन शेष घटाया, 240 आ गया। तो अभी संख्या क्या हो जाएगी आपकी? 120 हो जी, ठीक है। यहाँ पे दिया गया है ना, अभी संख्या क्या हो जाएगी आपकी? 120 हो जाएगी। तो हमने 240 का जब मासा निकाला, मासा मतलब क्या होता है? महत्तम समापवर्तक, तो हमारा 120 आया, ठीक है। महत्तम समापवर्तक 120 आ गया, तो हमारा आंसर यही हो जाएगा, सिंपल सी बात 120 आएगा, ठीक है। वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसमें 122 और 243 को भाग देने पर क्रमशः दो तथा तीन शेष बचता है, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे देखिए सभी लोग, 120 है, अगर इसमें 122 है, भाग देंगे एक बार जाएगा तो 120 बार गया, बचा शेष दो, यहाँ पे क्रमशः दो शेष बच रहा है, ठीक है। इसी प्रकार जब से ये दो सौ तिरालीस दिया है, इसमें हम भाग देंगे कितने का? 122 का, ठीक है। तो कितने बार जाएगा? दो बार जाएगा, ठीक है। दो दूनी चार, सभी लोग बताइए, 122 का, सॉरी 120 ना होगा यहाँ पे, ठीक है, 120 हो जाएगा, 120 का भाग देना है तो 120 का दो कितना हो जाएगा? 240 हो जाएगा। यहाँ पे शेष कितना बच रहा है? तीन बच रहा है, तो दो तीन शेष बच रहे हैं, आप लोग देख पा रहे हैं, तो सही ऑप्शन 120 हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हम सॉल्व करते हैं, हल करते हैं। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। चलिए तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। आप ये सोचा आपने अभी संख्या ये कैसी आई, तो हमने क्या किया, इसको शेष, इसको शेष घटा के 240 कर लिया, और जो ये पहली वाली था 120 इसको माइनस कर लिया, तो 120 हमारी क्या आ गई, अभी संख्या आ गई, और इसी को हमने, ठीक है, जो सबसे बड़ी वाली इसका मासा निकाल लिया तो उसका भी 120 आ रहा है, तो आप दोनों 120 जब सेम आ रहे हैं तो आपका 120 सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। <clears throat> दो संख्याओं का लासा 1920 है और उनका मासा 16 है, यदि एक संख्या 128 है तो दूसरी संख्या बताना है। चलिए आइए सॉल्व करते हैं। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 1920 है और महत्तम समापवर्तक 16 है। एक संख्या 128 दी है, दूसरी हमें प्राप्त करना है। तो ये सूत्र होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर 1920 महत्तम समापवर्तक गुणे लघुत्तम समापवर्तक कर लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए पहली संख्या x है, दूसरी संख्या y मान लेते हैं, बराबर एलसीएम होगा और मल्टीप्लिकेशन एचसीएफ होगा, ये सूत्र होता है। तो पहली संख्या दी गई है, हमें y प्राप्त करना है, ठीक है। तो y बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, एलसीएम एचसीएफ बटे आपका क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर भी है। तो पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर 1920 गुणे 16 यानी एचसीएफ गुणे एलसीएम होता है। तो दूसरी संख्या बराबर क्या होगी, एचसीएफ गुणे एलसीएम बटे 128, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो 128 को हम इन तीनों को काट देंगे तो आपका 240 आंसर निकल आएगा। यानी कि दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 1920 है, महत्तम समापवर्तक 16 है, एक संख्या 128 है तो दूसरी संख्या 240 होगी, ठीक है। और 128 240 का आप मासा निकालिए, 16 ही निकलेगा, नोट कर लीजिएगा सभी लोग, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं I hope, अगर आपसे नहीं बन पा रहा हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों, तीन के प्रथम ग्यारह गुणजों का औसत क्या होगा। तीन के प्रथम ग्यारह गुणज दिए हैं, तो अब हम ये थोड़ा करेंगे, तीन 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 करते थोड़ा जाएंगे। एक सूत्र होता है, एक ट्रिक होता है, वो सूत्र और ट्रिक क्या है आइए देख लेते हैं। प्रश्नानुसार m बराबर तीन दिया है, तीन के गुणज और संख्याएं ग्यारह बार करना है। तीन के क्या दिया है, प्रश्न दिया है तीन के प्रथम ग्यारह गुणज, तो संख्या क्या है तीन है, और गुणज यानी कि संख्याएं कितनी है तेरह, ग्यारह बार। तो अभी संख्या क्या होगी, तो तीन गुणे ग्यारह धन एक बटे दो होगा, यानी जो संख्या है गुणे जो गुणज है धन एक बराबर बटे दो कर लेते हैं, यानी अठारह आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। यानी कि सूत्र क्या होता है, m into n plus one upon two, ये सूत्र होता है। M हमारा क्या होगा, जिसके गुणज हमें निकालना है। अगर यहाँ पे दे दिया जाता चार की प्रथम कितने दस गुणज निकालना है, तो दस धन एक करते बटे दो कर लेते, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दस से क्या होता ग्यारह, और ग्यारह दूनी बाईस यहाँ पे आंसर होता। किसका, चार के प्रथम दस गुणजों का योग, यह सूत्र होता है, ठीक है। गुणजों के औसत पूछ लिया जाए, ठीक है, गुणजों का औसत अगर पूछा जाए तो औसत का यह सूत्र होता है दोस्तों, अगर औसत निकालने का आ जाए, ठीक है। जो संख्या है m करेंगे और n plus one upon two होता है, n आपका यहाँ पे ग्यारह है तो हम सूत्र रख देंगे, आपका औसत यहाँ पे निकल आएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। ये CTET UPTET सभी के लिए मॉडल पेपर है, सभी टीटी एग्जाम के लिए है दोस्तों, ठीक है। तैयारी बेहतरीन करिए क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। प्रश्न देख लेते हैं। सेना का कोई जनरल तीस घोड़ों को कितने में खरीदता है, एक लाख पचास हजार में, ठीक है, तीस घोड़ों खरीदता है। यदि उनमें अठारह घोड़ों का औसत मूल्य पैंतालीस सौ है तो शेष घोड़ों का औसत मूल्य क्या होगा? औसत से प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। प्रश्नानुसार देखिए, तीस घोड़ों का औसत कितना दिया है, एक लाख पचास हज़ार बटे तीस करेंगे तो पाँच हज़ार टोटल औसत निकल रहा है। ठीक है, तीस घोड़ों की कीमत एक लाख पचास हज़ार है, तो हम एक लाख पचास हज़ार में तीस का भाग दे देंगे तो एक घोड़े की कीमत आ गई, यानी एक घोड़े का औसत कीमत कितनी आ गई, औसत मूल्य पाँच हज़ार आ गई। एम बराबर कितना दिया, तीस दिया है। एक्स बराबर टोटल मूल्य पाँच हज़ार दिया है। एन बराबर संख्या अठारह घोड़े और वाई बराबर पैंतालीस सौ। क्या दिया यहाँ पे, ठीक है, प्रश्न क्या कह रहा है कि औसत मूल्य पैंतालीस सौ है अठारह घोड़ों का, ठीक है, तीस घोड़ों में से इतना खरीदता है, उनमें से अठारह घोड़ों का औसत जो है पैंतालीस सौ है, बाकी घोड़ों का हमें निकालना है। ठीक है, तो तीस घोड़ों का टोटल औसत पाँच हज़ार आ है, लेकिन क्वेश्चन में दिया है अठारह घोड़ों का औसत कितना दिया है, पैंतालीस सौ दे रखा है। तो आइए देख लेते हैं दोस्तों, प्रश्न को सॉल्व करेंगे। शेष घोड़े कैसे, तीस माइनस अठारह कर लेंगे, औसत मूल्य तीस गुणे पाँच हज़ार कर लेंगे, माइनस अठारह गुणे पैंतालीस सौ करेंगे, क्योंकि तीस घोड़ों का औसत पाँच हज़ार आ रहा है और अठारह घोड़ों का पैंतालीस सौ दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो तीस गुणे पाँच हज़ार माइनस अठारह गुणे पैंतालीस और तीस माइनस अठारह कर लेंगे, औसत के निकालने का सूत्र है और ये आपका आंसर आपको दिख रहा है सामने। ऐसे सॉल्व कर लेंगे, यानी पाँच हज़ार सात सौ पचास क्या हो जाएगा उन अठारह, ठीक है, क्या पूछा जा रहा है, अठारह घोड़ों के बाद जो शेष है उनका मूल आपका हो जाएगा पाँच हज़ार सात सौ पचास हो जाएगा, यानी तीसरा ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगे लाइक शेयर करके जरूर बताइए। अभी इन्वायरमेंट की क्लास होना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है वो। कुछ वस्तुएं पाँच में छः के हिसाब से खरीदी गई तथा छः के हिसाब से बेची गई, लाभ होगा। कुछ वस्तुएं हैं पाँच रुपए में छः के हिसाब से खरीदी गई और छः रुपए के हिसाब से बेची गई, तो लाभ कितना निकलेगा। प्रश्नानुसार देखिए, प्रतिशत लाभ खरीदी गई वस्तुओं का संख्या का स्क्वायर माइनस बेची गई वस्तुओं की संख्या का स्क्वायर मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड बटे बेची गई वस्तुओं की संख्या का स्क्वायर, यानी कि खरीदी गई वस्तुओं का स्क्वायर छः का स्क्वायर, बेची गई वस्तुओं की संख्या का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर गुणे सौ बटे बेची गई वस्तु यानी पाँच का स्क्वायर। तो छः छः अंगा छत्तीस, पचम पच्चीस बटे पच्चीस इतना आ गया। इसके बाद क्या आ गया, छत्तीस पच्चीस माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, सभी लोग जानते हैं पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, चार बचेगा। तो छत्तीस में पच्चीस ग्यारह करेंगे तो ये ग्यारह आ गया, और ग्यारह गुणे चार करेंगे चवालीस आ जाएगा। तो चवालीस प्रतिशत क्या हो रहा है, चवालीस प्रतिशत यहाँ पे उसको क्या हो जा रहा है, लाभ कितना होगा, चवालीस प्रतिशत उसको लाभ हो जाएगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं। यदि मैं दस के ग्यारह की दर से कुछ वस्तुएं खरीद कर उन्हें ग्यारह के दस की दर से बेचता हूं तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। दस रुपए के ग्यारह की दर से वस्तुएं खरीदता हूं और उन्हें ग्यारह रुपए के दस की दर से बेचता हूं तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। देखिए प्रश्न अनुसार लाभ प्रतिशत क्या होता है, मैंने बताया था ग्यारह के स्क्वायर माइनस दस का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि क्या पूछा जा रहा है, बेचने पे हमें, ठीक है, खरीद कर उन्हें कितने में, ग्यारह के दस की दर पे बेचता है, ग्यारह रुपए में। तो ग्यारह का स्क्वायर माइनस दस का स्क्वायर, यानी सूत्र क्या होता है, पहले खरीदी गई वस्तु फिर बेची गई वस्तु। खरीदी गई वस्तु क्या है यहाँ पे, ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह का स्क्वायर बेची गई दस का स्क्वायर बटे बेची गई दस का स्क्वायर मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड। तो खरीदी गई एक सौ इक्कीस माइनस बेची गई सौ, फिर बटे में सौ हो जाएगा, बेची गई मल्टी इक्कीस प्रतिशत यहाँ पे क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सात हज़ार तीन सौ का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से ग्यारह मई उन्नीस सौ सतासी से दस सितंबर उन्नीस सौ सतासी तक दोनों दिन सम्मिलित कर साधारण ब्याज कितना होगा। वीडियो पॉज कर अच्छे तरीके से अच्छे तरीके से प्रश्न को पढ़ें। प्रश्नानुसार देखिए क्वेश्चन हाई लेवल के हैं, आपके MPTT में ऐसे प्रश्न पूछे नहीं जाएंगे, एक दो प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये CTET लेवल के प्रश्न हैं। तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है प्रश्न देखना, क्योंकि कुछ भी लेवल का आ सकता है, क्योंकि ये पैटर्न N C N C R T के लेवल पर आपकी इस बार प्रश्न होना है, एग्जाम होना है। तो देखिए ग्यारह मई को दस दस सितंबर तक का समय कितना हो जाएगा, इक्कीस दिन ग्यारह मई के बाद, फिर तीस, इकतीस, इकतीस, दस दिन, ठीक है, क्योंकि दस सितंबर तक। तो ग्यारह मई इक्कीस हो गया मई का महीना, फिर जून, जुलाई, अगस्त और दस सितंबर तक, इतना दिन हमने जोड़ा तो एक सौ तेईस दिन टोटल होता है। ग्यारह मई से लेके दस सितंबर तक का समय एक सौ तेईस दिन, ठीक है। एक सौ तेईस बटे तीन सौ पैंसठ, ये हमारा क्या आ गया, समय निकल के आ गया, क्योंकि एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, इसमें से हमें निकालना है एक सौ तेईस दिन का, तो एक सौ तेईस बटे तीन सौ पैंसठ तो हमारा वर्ष में आ गया। अब देखिए सात हज़ार तीन सौ का ब्याज कितना होगा, सात हज़ार तीन गुणे पाँच बटे सौ गुणे एक सौ तेईस बटे तीन सौ पैंसठ, दो सौ पच्चीस हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ गए आप लोग, ठीक है, क्योंकि वार्षिक दर की यहाँ पे कितना है, पाँच प्रतिशत है, ठीक है। हमने पाँच क्यों लिखा, क्योंकि आपका वार्षिक जो ब्याज दर है पाँच प्रतिशत दिया गया है, इसलिए हमने यहाँ पे कितना लिखा, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे हंड्रेड होता है। आपने साधारण ब्याज का सूत्र पढ़ा होगा ना, क्या पढ़ा है? मूलधन गुणे दर गुणे समय आपने पढ़ा होगा। तो मूलधन सात हज़ार तीन सौ, दर पाँच प्रतिशत है, ठीक है, और समय क्या है? एक सौ तेईस बटे तीन सौ पैंसठ वर्ष, और हंड्रेड तो होता ही है इन तीनों में। तो एक को जब हम सॉल्व करेंगे दो सौ पच्चीस क्या आ जाएगा आपका साधारण ब्याज निकल के आ जाएगा, ठीक है। जब हम इनका सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। साधारण ब्याज की पाँच प्रतिशत ब्याज की दर से बाईस सौ का ऋण पाँच वर्ष में चुकाने के लिए कितने वार्षिक किस्त देनी पड़ेगी? माना प्रथम किस्त सौ देनी पड़ेगी। अतः स्पष्ट है कि जो किस्त पहले वर्ष के अंत में दी जाती है, यदि वह किस्त दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें के अंत में क्रमशः एक सौ पाँच, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह तथा एक सौ बीस की होगी। अतः कुल ऋण वापस कितना हो गया? सौ, एक सौ पाँच, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस, टोटल पाँच सौ पचास। अतः ऋण पाँच सौ पचास है तो वार्षिक किस्त कितनी हो जाएगी? सौ की हो जाएगी। यदि ऋण बाईस हज़ार, बाईस सौ का है तो वार्षिक किस्त कितनी होगी? सौ बटे पाँच सौ पचास कर लेंगे गुणे बाईस सौ, यानी चार सौ आप, आपकी क्या हो जाएगी? वार्षिक किस्त निकल आएगी। ऐसे आपका आंसर आ जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। बहत्तर डिग्री चालीस किसका पूरक कहलाएगा? दोस्तों सभी लोग जानते हैं बहत्तर डिग्री के चालीस का जब हम निकालेंगे तो x का पूरक मा, माना कि x का पूरक है तो x बार क्या हो जाएगा? नब्बे माइनस बहत्तर डिग्री, तो नब्बे में बहत्तर यानी कि बराबर कितना आ गया? नवासी साठ माइनस बहत्तर चालीस आ जाएगा, ठीक है। चूंकि एक डिग्री मान कितना होता है? साठ, सभी लोग जानते हैं। तो कितना आ जाएगा आंसर? सत्रह बीस आपका आंसर आ जाएगा। कितना आएगा? सत्रह बीस जो है आपका आंसर आ जाएगा, क्योंकि नवासी में बहत्तर माइनस करके देख लीजिए कितना आएगा, कितना आ जाएगा? सत्रह डिग्री बीस, आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, सतहत्तर डिग्री अपने संपूरक को कितना अधिक है? संपूरक जो होता है वह कितना अधिक है? सतहत्तर। तो संपूरक कितना होता है? नब्बे अंश का होता है और सतहत्तर अंश दिया गया है, तो नब्बे माइनस सतहत्तर कीजिए, तो यहाँ पे अधिक पूछा गया है तो माइनस छब्बीस होगा। क्या हो जाएगा? क्योंकि माइनस में है आपका, क्योंकि सतहत्तर अपने संपूरक में कितना अधिक है, यहाँ पे देखना चाहिए कितना कम है, क्योंकि संपूरक होता है नब्बे, तो सतहत्तर बड़ा होगा या नब्बे बड़ा होगा? तो नब्बे बड़ा है ना, तो संपूरक बड़ा ना होगा, तो संपूरक से क्या हो जाएगा? माइनस सतहत्तर करेंगे तो माइनस छब्बीस आपका आंसर हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए, माना 77 डिग्री अपने संपूरक में एक्स का अधिक है, तो 77 का संपूरक यानी संपूरक कितना होता है, 180 अंश का होता है, 180 माइनस सत्तर करेंगे कितना आएगा, 103 आ गया। ठीक है, सो 77 बराबर 103 धन एक्स कर देंगे तो एक्स बराबर सतहत्तर माइनस एक सौ तीन तो माइनस छब्बीस आपका आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के महत्तम जीवा का माप बताइए। देखिए 4 सेंटीमीटर की त्रिज्या है और उसके हम क्या है वृत्त का हमें जीवा निकालना है, तो वृत्त की महत्तम जीवा बराबर व्यास होता है और व्यास बराबर 2 गुणे त्रिज्या होती है। मतलब वृत्त की सबसे बड़ी जीवा निकालना है, तो वृत्त की जो सबसे बड़ी सेंटर जीवा होगी वह वृत्त का व्यास भी होता है मेरे प्यारे मित्रों। तो व्यास क्या होता है, वह त्रिज्या का दोगुना होता है। ठीक है, त्रिज्या का दोगुना होता है व्यास। ठीक है, आपके क्या है त्रिज्या की मान दी गई है 4 सेंटीमीटर, तो 4 गुणे 2 कर देंगे, आपका वृत्त की सबसे बड़ी जीवा निकल आएगी, महत्तम यानी कि सबसे बड़ी, तो 8 क्या हो जाएगा, 8 सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अब आएगी आपके भाई प्रश्नों की कि चक्रीय चतुर्भुज के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है। चक्रीय चतुर्भुज की बात कर रहे हैं, प्रत्येक कोण 90 का होता है, किसी दो कोणों का योग 180 अंश का होगा, सभी कोणों का योग 360 अंश होगा, या आमने सामने के कोणों का योग 180 अंश होगा। तो चक्रीय चतुर्भुज के लिए कौन सा कथन सही है, सभी लोग जानते हैं चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने के कोण 180 अंश के होते हैं, तो आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, यदि एक मील बराबर एक दशमलव छः एक किलोमीटर हो तो 9 घंटे 46 मिनट में कोई व्यक्ति कितने मील जाएगा यदि उसकी चाल 6 किलोमीटर प्रति घंटे हो। आइए आंसर देखते हैं क्या होगा। चाल कितनी दी गई है, 6 किलोमीटर प्रति घंटा, दूरी हमें निकालना है और समय कितना है, 9 घंटे 46 मिनट समय है। ठीक है, आइए देखते हैं। तो नौ सही छियालीस बटे साठ कर लेंगे घंटा में हमें, क्योंकि हमें मिनट को घंटा में कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो कि, किसी भी मिनट को घंटा में कन्वर्ट कर लेंगे, छियालीस बटे साठ कर लेंगे तो वह घंटे में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यानी कि नौ घंटे क्या होगा, नौ सही छियालीस और साठ कर लेंगे, घंटा आ जाएगा, यानी कि नौ सही तेईस बटे साठ घंटा आपका आ गया। ठीक है, और कितना किलोमीटर है, अंठावन दशमलव छः किलोमीटर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है एक मील में एक दशमलव छः किलोमीटर होता है एक मील में, और कितना किलोमीटर यहाँ पे दिया है एक मील का, तो हमें निकालना है। एक मील में कितना दिया है, एक दशमलव छः, आइए देखते हैं कैसे। एक दशमलव छः किलोमीटर बराबर एक मील होता है, तो अंठावन दशमलव छः किलोमीटर बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे एक दशमलव छः एक गुणे अंठावन दशमलव छः, यानी कि छत्तीस दशमलव पाँच मील के लगभग आएगा। क्योंकि सभी लोग जानते हैं चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, ठीक है। तो हमें दूरी निकालना है, तो चाल और दूरी से हमने दूरी निकाल लिया, दूरी हमारी किलोमीटर में आई, इसको हमें मील में कन्वर्ट करना है तो मील में हम ऐसे कन्वर्ट कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न यह दोस्तों कि एक आयताकार छेद का परिमाप 160 मीटर है, उसकी दो आसन्न भुजाओं का अंतर 48 मीटर है। उस वर्गाकार छेद की एक भुजा जिसका क्षेत्रफल उस आयताकार छेद के क्षेत्रफल के बराबर होगी। देखिए दोस्तों, माना आयत की चौड़ाई एक्स मीटर है, आयत की लंबाई, क्योंकि आयत जो होता है लंबाई धन चौड़ाई होता है, ठीक है, तो आयत की लंबाई क्या हो गई, एक्स धन अड़तालीस मान लेंगे, अड़तालीस चौड़ाई हो गई प्लस एक्स मान लेते हैं। तो परिमाप आयत का क्या होता है, तो आयत का परिमाप क्या होता है, एक्स एक्स अड़तालीस हो जाएगा। और प्रश्न में क्या दिया गया आपके, 160 मीटर परिमाप भी दिया गया है, ठीक है, 160 मीटर जो है आपका परिमाप दिया गया है, और दोनों आसन्न भुजाओं का अंतर 48 मीटर दिया गया है। तो एक्स धन 48, क्योंकि आयत की चौड़ाई हमने माना, परिमाप दो गुणे एक्स एक्स अड़तालीस कर लेंगे, 160 आपका परिमाप दिया है, चार एक्स छियानवे हो जाएगा क्योंकि दो का गुणा करेंगे, चार एक्स बराबर चौंसठ हो जाएगा क्योंकि छियानवे माइनस एक सौ साठ करेंगे तो चौंसठ ही बचेगा। एक्स भाग अगर चार का भाग चौंसठ में जाएगा तो सोलह आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू सोलह आ गई, यानी आयत की चौड़ाई कितना निकल आई, सोलह निकल के आई। तो आयत का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, सोलह गुणे सोलह धन अड़तालीस हो जाएगा, क्योंकि दोनों का अंतर अड़तालीस दिया है, इसलिए अड़तालीस को उसमें प्लस कर लेंगे, ठीक है, लंबाई में। तो सोलह गुणे चौंसठ मीटर वर्ग होगा, क्योंकि आयत की लंबाई वर्ग में नापी जाती है। तो वर्ग का क्षेत्रफल जो होता है सोलह गुणे चौंसठ मीटर स्क्वायर, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा के स्क्वायर में होता है, इसलिए सोलह चौंसठ करेंगे तो भुजा बराबर क्या हो जाएगी, सो अंडर रूट सोलह गुणे चौंसठ हो जाएगी। तो आंसर क्या आएगा, जब रूट बाहर करेंगे तो चार चौक सोलह चार आ गया, आठ अठाई चौंसठ, ठीक है, आठ का वर्ग, तो यहाँ पे आठ गुणे चार यानी बत्तीस, अतः वर्ग की भुजा कितनी हो जाएगी, बत्तीस मीटर आपकी निकल आएगी। तो आपका राइट ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा।
आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया। आप पेडागॉजी की बात करेंगे, शिक्षण शास्त्र के प्रश्न देख लेते हैं। गणित की शिक्षा का मुख्य ध्येय क्या होता है? जो गणित की शिक्षा का मुख्य ध्येय क्या होता है कि बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, एक शिक्षक गणित के संप्रत्ययों को सिखाते हुए खोज परक उपागम का उपयोग करती है। एक शिक्षिका है जो गणित की संप्रत्यय को सिखाते हुए खोज परक उपागम का उपयोग करती है, विद्यार्थियों की व्यवहारिक क्षमताओं का उपयोग करती है और उन्हें चर्चा में शामिल करती है। वह इस युक्त का प्रयोग किस लिए करती है? तो दोस्तों, गणित के संप्रत्यों को सिखाते हुए खोज परक का उपा, उपागम का उपयोग करती है, विद्यार्थियों के व्यवहारिक क्षमताओं का उपयोग करती है, उन्हें चर्चा में शामिल करती है। तो ये जो युक्ति है यह प्रयोग इसलिए करती है क्योंकि एक निश्चित प्रकार की सोच व तार्किकता विकसित करने के लिए, बच्चों में एक निश्चित प्रकार की सोच और तार्किकता विकसित करने के लिए करती है। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों? प्रश्न यह है, कक्षा पाँच में आ के तेरह विद्यार्थी तथा कक्षा पाँच में बा के पंद्रह विद्यार्थी श्रेणी बांटा गया है। ठीक है, कक्षा पाँच के आ वर्ग में तेरह विद्यार्थी हैं, बा वर्ग में पंद्रह विद्यार्थी का लेखन प्रतियोगिता में हिस्सा लेते हैं। ठीक है, लेखन प्रतियोगिता होती है, आ बा वर्ग में बांटा गया है। आ वर्ग में विद्यार्थी तेरह संख्याएं हैं और बा वर्ग में संख्याएं पंद्रह हैं। ठीक है, आ वर्ग में आपकी संख्याएं दी गई हैं। जो प्रतियोगिता आयोजित आयोजित होती है लेखन में उसके अंक दिए गए हैं, इतने इतने प्राप्त करते हैं आ वर्ग और बा वर्ग में दोनों में। तो दिए गए आंकड़ों में आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि दोनों विभागों का प्रदर्शन समान रहा, क्योंकि दोनों विभागों के द्वारा प्राप्त अधिकतम अंकों का मान अठारह है। कक्षा पाँच का आ प्रदर्शन बेहतर है, कक्षा आ का औसत प्राप्तांक अधिक है, क्या सही होगा? तो कक्षा यही है दोस्तों, सही होगा कि कक्षा पाँच का आ प्रदर्शन बेहतर रहा क्योंकि कक्षा आ का औसत प्राप्तांक अधिक है। अब हमें क्या निकालेंगे, पहले में औसत निकालेंगे, टोटल योग करेंगे, कितनी संख्याएं बटे में भाग करेंगे, फिर बा में टोटल योग करेंगे, कितनी संख्या उनका भाग कर देंगे, तो औसत अंक निकालेंगे। फिर देखेंगे औसत अंक किसका ज़्यादा है, तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि जो आ वर्ग है यह बेहतर है क्योंकि आ का औसत प्राप्तांक जो अधिक आएगा। ठीक है, तो औसत प्राप्तांक निकाल लेंगे, यह आपका आंसर हो जाएगा। आंसर क्या है? प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी एनसीएफ 2005 में उल्लेखित गणित की लंबी आकृति संकेत करती है। ठीक है, जो आपकी एनसीएफ 2005 है उसमें उल्लेखित एक गणित की लंबी आकृति जो है किसका संकेत करती है?
चुनौतीपूर्ण समस्याओं का हल करना, गणित के खेलों का सृजन, हस्तसिद्ध अनुभव प्रदान करना या एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना। तो एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना यह आपके एनसीएफ 2005 में गणित की लंबी आकृति का संकेत करती है। अगला प्रश्न दोस्तों देख लेते हैं। कक्षा दो से सम संख्या और विषम संख्या की संकल्पना का परिचय मूर्त यानी प्रत्यक्ष वस्तुओं का दी गई संख्या के साथ युगलन के क्रियाकलाप द्वारा दिया गया है। इसके पश्चात शिक्षिका ने छात्रों से यह जांच करने के लिए कहा कि ये वह देखें रंगों के डिब्बों में क्रेयानों की कुल संख्या सम अथवा विषम, उनकी गणित की कॉपी में पेजों की संख्या सम अथवा विषम, क्रेयानों पेजों की सम अथवा विषम संख्या ज्ञात करने का यह कार्य है। यानी जो शिक्षिका लेखिका है उसमें क्रम और कम, विषम और सम का जो पाठ पढ़ा रही हैं, समझा रही हैं बच्चों को कक्षा दो के सम और विषम संख्या की संकल्पना के द्वारा, तो यह जो संख्या है वह ज्ञात करने का यह कार्य कौन सा कहलाएगा? अधिगम के लिए मूल्यांकन है, अधिगम के रूप में मूल्यांकन है, अधिगम के अंत में मूल्यांकन है या अधिगम का मूल्यांकन है। तो यह जो कार्य है शिक्षिका के द्वारा सम विषम संख्या के द्वारा बच्चों में कराना, यह अधिगम के लिए मूल्यांकन है। क्या हो जाएगा? अधिगम के लिए मूल्यांकन हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों प्रश्न के अनुसार जिस प्रकार शिक्षक ने अपने छात्रों से डिब्बों के सम या विषम होने की जांच के लिए कहा, वह इस ऐसा कार्य जो है अधिगम के लिए मूल्यांकन होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। प्राथमिक अवस्था में गणित में रचनात्मक मूल्यांकन के अंतर्निहित क्या होगा? प्राथमिक अवस्था में गणित में रचनात्मक मूल्यांकन में अंतर्निहित क्या होगा? अधिगम में असंगति को और शिक्षण में कमियों को पहचानना। जो अधिगम होता है उसमें असंगति और शिक्षण की कमियों को पहचानना ही प्राथमिक अवस्था में गणित रचनात्मक मूल्यांकन के अंतर्निहित होगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पे कूट भाषा आपको बताना है, कूट दिया गया है कि एक अच्छी पाठ्य पुस्तक की विशेषताएं होती हैं। दोस्तों जो भी कोई भी अच्छी पाठ्य पुस्तक होती है उसकी विशेषताएं कौन-कौन सी होंगी, ठीक है। उनमें कठोर अभ्यास देने के लिए बहुत सारे अभ्यास हों, स्थितियों के माध्यम से सभी संकल्पनाओं का परिचय दिया जा सकता हो, केवल हल किए गए अभ्यास ही शामिल किए गए हों, या उन्हें मोटी भारी होना आवश्यक है। तो एक अच्छी पुस्तक पाठ्य पुस्तक की विशेषताएं क्या-क्या होंगी? तो एक अच्छी जो पाठ्य पुस्तक होती है उसकी विशेषताएं यह है कि उनमें कठोर अभ्यास देने के लिए बहुत सारे अभ्यास होना चाहिए और स्थितियों के माध्यम से सभी संकल्पनाओं का परिचय दिया जा सकता। पहला और दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं।
किसी अभ्यास प्रश्न में पी, क्यू और आर एस रेखा खंडों की लंबाई मापना है, तो बच्चे उत्तर क्या देते हैं कि ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, ए बी की लंबाई तीन सेंटीमीटर। यह संकेत करता है। कोई अध्यापिका हैं, शिक्षक हैं, आप लोग अभ्यास प्रश्न में देते हैं बच्चों के लिए कि पी क्यू और आर एस की रेखाखंड की लंबाई मापिए। तो जो बच्चे हैं, कोई बच्चे ए बी की पाँच सेंटीमीटर बता रहे हैं, कोई ए बी की लंबाई तीन सेंटीमीटर बता रहे हैं। तो यह संकेत क्या करता है कि संकल्पनात्मक त्रुटि को संकेत करता है, कार्यविधि त्रुटि को, या रेखाखंड का नाम ए बी लिखने की आदत के कारण त्रुटि को, या पढ़ने की त्रुटि को, किसका होगा? क्योंकि आप तो यहाँ पे पी क्यू आर एस लिखे हैं, ठीक है, लेकिन बच्चा ए बी बराबर ही लंबाई यहाँ पे लिख रहा है, इसका कारण क्या है? तो क्या होगा, रेखाखंड का नाम ए बी लिखने की आदत के कारण त्रुटि को कहेंगे, ठीक है, यानी तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि प्रथम में रेखाखंड पी क्यू आर एस दिया, लेकिन बच्चे की आदत होने के कारण उसमें पी क्यू आर एस ना बोलकर उसे ए बी का ही नाम दे दिया गया, ठीक है। तो आ, ऐसा होता है, कई बार आप लोग देखते होंगे, क्योंकि आप लोग शिक्षक हैं, ट्यूशन पढ़ाते होंगे, ठीक है, आप लोग प्राइवेट में भी शिक्षक होंगे, तो ये आप लोग देखते होंगे, ऐसा होता है। जियो बोर्ड किसके शिक्षण का एक प्रभावी साधन है? दोस्तों जो एक जियो बोर्ड होता है वह किसके शिक्षण का एक प्रभावी साधन होता है? ज्यामितीय आकृतियाँ तथा उनकी विशेषताओं का, द्विविमीय और त्रिविमीय आकृतियों में अंतर का, या सममित की अवधारणाओं का, या आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाओं जैसे किरणें, रेखाएँ और कोण का। तो जियो बोर्ड किसके लिए एक प्रभावी होता है? तो जियो बोर्ड जो होता है वह ज्यामितीय आकृतियों और उनकी विशेषताओं के लिए प्रभावी साधन होता है। जैसे जियो बोर्ड में आप लोग देखते होंगे ज्यामितीय आकृतियाँ, उनकी विशेषताओं आदि का जो साधन या शिक्षण होता है, जैसे आयत, त्रिभुज और वर्ग, ठीक है, इनके लिए जियो बोर्ड क्या है, ज्यामितीय आकृतियों का एक उनकी विशेषताओं या आदि का शिक्षण किया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। कक्षा चार का छात्र अर्जुन संख्या प्रणाली में से संबंधित सभी प्रश्नों का उत्तर मौखिक रूप से दे सकता है, परंतु संख्या प्रणाली पर आधारित समस्याओं के हल लिखने में गलतियां करता है। लिखने में उसकी त्रुटियों को सुधारने के लिए सबसे अच्छी उपचारात्मक तकनीक क्या होगी? यानी कोई बच्चा है जिसका नाम अर्जुन है, कक्षा चार का छात्र है, वह संख्या प्रणाली में संबंधित सभी प्रश्नों को उत्तर मौखिक रूप से दे सकता है, यानी मौखिक रूप से सभी प्रश्नों को उत्तर दे देता है। लेकिन जब हम लिखित की बात करते हैं, संख्या प्रणाली पर आधारित समस्या को हल लिखने में गलतियां कर देता है, लिखने में गलतियां करता है। तो ये लिखने की जो उसकी त्रुटि है, इसको सुधारने के लिए सबसे अच्छा उपचारात्मक तकनीक क्या होगी? नीचे दिए गए चार ऑप्शन सभी लोग बताएंगे।
तो अच्छी तकनीक जो यह है कि उसको एक कारपत्र कारपत्रक देना जिसमें समस्याएं आंशिक रूप से हल की गई हों और उसे खाली स्थान भरने को कहें, तो तीसरा ऑप्शन सबसे उपयुक्त होगा। ठीक है, यदि कोई छात्र मौखिक रूप से बता रहा है परंतु समस्या हल करने में असमर्थ है तो इसका सबसे उपचारात्मक तकनीक यही है कि उसको एक कारपत्र देना जिसमें समस्याएं आंशिक रूप से हल की गई हों और उसे खाली स्थान भरने को कहा जाए। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत है। अब आपके देखिए ईवीएस का चैप्टर यहाँ पे शुरू हो रहा है। ईवीएस के महत्वपूर्ण तीस प्रश्न रहेंगे, तो सभी लोग कमेंट करेंगे ईवीएस में अब ये तीस प्रश्न आप लोगों को कैसे लग रहे हैं, फटाफट कमेंट करेंगे। ये क्लास आप लोगों को ये मॉडल पेपर कैसा लग रहा है, ठीक है, फटाफट कमेंट करेंगे, अपना स्कोर भी बताएंगे अंत में। तो कौन सा ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत है? तो सभी लोग जानते हैं दोस्तों, जो जल ऊर्जा है यह ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत माना जाता है। ठीक है, क्यों माना जाता है? देखिए जल ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत जबकि एलईडी यानी लाइट एमिटिंग डायोड एक अर्धचालक डायोड है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह प्रकार उत्सर्जित करता है और लिथियम बैटरी पुनः चार्ज करने की योग्य बैटरी है। इस बैटरी में अनावेशित होते समय इसमें लिथियम आयन इसके ऋणाग्र और धनाग्र की ओर प्रभावित होता है तथा बैटरी के आवेशित होने समय इसके उल्टा चलते हैं। चलिए तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। इन्वायरमेंट की क्लास चल रही है, तीस महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे ईवीएस पर्यावरण के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न, तीस महत्वपूर्ण मॉडल पेपर। विषम को चयन करना है, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, प्राकृतिक ऊर्जा। तो विषम यहाँ पे क्या है? तो प्राकृतिक ऊर्जा यहाँ पे विषम होगी। पवन, सौर और ज्वारीय ऊर्जा ये ठीक है, लेकिन प्राकृतिक ऊर्जा यहाँ पे विषम हो जाएगी, क्योंकि देखिए सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा ये आपके अपरंपरागत ऊर्जा है, जबकि आपके जो प्राकृतिक गैस, परंपरागत एवं अनवीकरणीय जो ऊर्जा होते हैं ये स्रोत कहलाते हैं। ठीक है, तो ऊर्जा, पवन एवं ज्वारीय ऊर्जा यह अप अपरंपरागत स्रोत कहला जाएंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। कौन सी खुराक में प्रोटीन अधिक में नहीं है? पनीर में, दाल में, मांस में, शुद्ध घी में। यानी प्रोटीन की मात्रा अधिकता में नहीं होती। तो देखिए पनीर में प्रोटीन की मात्रा अधिक में होती है, दाल में होती है, मांस में भी होती है, लेकिन शुद्ध घी में जो है प्रोटीन की मात्रा शून्य होती है। ठीक है, और जबकि दाल में 20 से 35 प्रतिशत प्रोटीन होता है, मांस में 8 से 20 होता है और पनीर में लगभग 9 प्रतिशत के आसपास प्रोटीन होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं।
श्रमिक मधुमक्खी अन्य मक्खियों को भोजन के स्रोत की दिशा ज्ञात करती है। देखिए, मक्खियां दो प्रकार की होती हैं, ठीक है। मक्खियों को जो झुंड होता है उसमें कई अलग-अलग रोल होता है। कुछ श्रमिक मक्खियां होती हैं, ठीक है, कुछ वहाँ पे रक्षा करती हैं, सिक्योरिटी का वहाँ पे अदा करती हैं, जो सिक्योरिटी का वर्क होता है, ठीक है। आपने जब एनसीईआरटी की बुक पढ़ेंगे मधुमक्खियों के बारे में तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। आइए सीधे हम आंसर पे चलेंगे कि जो श्रमिक मक्खियां अन्य मक्खियों को भोजन के स्रोत की दिशा ज्ञात करती हैं, भिन भिना कर करती हैं, नृत्य के द्वारा, रासायनिक संकेत के द्वारा या स्पर्श के द्वारा। जो श्रमिक मधुमक्खियां होती हैं वह अन्य मक्खियों को भोजन को स्रोत, यानी कि अगर मक्खियों को भोजन मिल जाए तो वह संकेत करेंगी दूसरों को, कैसे, नृत्य के द्वारा करती हैं, ठीक है। जो श्रमिक मधुमक्खी अन्य मक्खियों को भोजन को स्रोत की दिशा नृत्य के द्वारा ज्ञात कराती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में आप लोग देखते होंगे गोबर का प्रयोग झोपड़ी की दीवारों एवं फर्श को लीपने के लिए किया जाता है, जिससे दीवारें चिकनी हो, घर्षण हेतु खुरदरी हो जाएं, दीवार एवं फर्श प्राकृतिक रंग हो या कीट दूर रहे। कीट यानी कि कीड़े मकोड़े। तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो गोबर का प्रयोग करके झोपड़ी या दीवारों को फर्श एवं लीपते हैं वो कीट को दूरा करने यानी कीड़े मकोड़ों क्या है दूर करने के लिए इसे लीपा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, वायु प्रदूषण में नहीं होता है। जो वायु प्रदूषण होता है उसमें पाचन तंत्र से संबंधित रोग है, कैंसर से, श्वसन संबंधी या इमारतों से, यानी वायु प्रदूषण से कौन सा रोग नहीं होता है। तो देखिए पाचन तंत्र से संबंधित रोग वायु प्रदूषण नहीं है, बाकी श्वसन में होगा, कैंसर और इमारत का क्षय ये वायु प्रदूषण का है, लेकिन आपका पाचन तंत्र से संबंधित नहीं है, क्योंकि वायु प्रदूषण में श्वास संबंधी बीमारी, कैंसर, इमारतों का क्षय होता है और पाचन तंत्र से संबंधित रोग खाद्य पदार्थों से होता है, ठीक है। और आप लोग देखते होंगे श्वास जो संबंधित रोग जैसे फेफड़े को, को हानि होना, इसमें होने वाले रोग दमा हो गया, यह एक संक्रामक बीमारी है, जबकि कैंसर बीमारी में कोशिकाओं के असमान वृद्धि होने से होती है, ठीक है। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। वीडियो सभी प्यारे मित्र लाइक करते जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। लोहे की छड़ को एक सिरे से गर्म करने पर उसका दूसरा सिरा भी गर्म हो जाता है, इस प्रकार के पदार्थ को क्या कहते हैं? अगर कोई भी लोहे की छड़ लेते हैं और इस प्रकार हम आग लगाएंगे तो वह दूसरे तरफ भी क्या है, गर्म हो जाता है। तो यह जो गर्म होना, यह किस प्रकार के पदार्थ को कहेंगे? तो ये जो पदार्थ गर्म हो जाते हैं, किसी एक छोर पर गर्म करेंगे, दूसरा छोर भी अगर गर्म हो जाए, दूसरा सिरा भी गर्म हो जाए, तो यह जो पदार्थ होगा वह ऊष्मा का अच्छा सुचालक माना जाएगा। क्या होगा? वह ऊष्मा का सुचालक माना जाएगा, क्योंकि वह पदार्थ जिसमें ऊष्मा का संचालन एक छोर से दूसरे छोर तक आसानी से हो जाता है उसे ऊष्मा का अच्छा जो है सुचालक कहते हैं। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता? यानी जो ब्लड होता है जब हमें चोट लग जाती तो आप लोग देखते होंगे ब्लड अपने आप वहीं पे जम जाता है। तो किस विटामिन के कारण जमता है? तो विटामिन किसके कारण? विटामिन के के कारण, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न क्या पूछा गया है, किस विटामिन के कमी के कारण? तो अगर विटामिन के अगर आपके पास कमी होगी तो, तो रक्त का थक्का नहीं जमेगा। अगर विटामिन के आपके शरीर में है, बॉडी में है, तो रक्त का थक्का वह जम जाता है। तो प्रश्न यही है कि रक्त का थक्का बनना विटामिन के के कारण होता है, क्योंकि विटामिन के में जो है आपके प्रोथ्रोम्बिन पदार्थ का निर्माण होता है जो रक्त को जमा देता है। अतः अतः जो है विटामिन, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बन पाता। और विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? नेफ्थोक्विनोन है। नोट कर लेंगे सभी लोग, रासायनिक नाम भी पूछे जाते हैं विटामिन के। <clears throat> मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? एक, दो, तीन, चार। तो मनुष्य के हृदय में चार कक्ष होते हैं। कौन कौन से, आइए देखते हैं। मनुष्य के हृदय में चार कक्ष होते हैं, दो निलय होते हैं, दो आलिंद होते हैं। ठीक है, दो निलय कक्ष होते हैं, दो आलिंद कक्ष होते हैं। वास्तव में हृदय जो है हृदय पेशियों से बना होता है, हृदय पेशियों से बना होता है, जो एक अनैच्छिक पेशी होती है। मानव हृदय औसतन एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। इसका औसतन भार 300 से 350 ग्राम होता है। गर्भाधान के पांचवें सप्ताह में हृदय का धड़कना शुरू हो जाता है बच्चे में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। वस्तुएं जो मानवीय नेत्रों के लिए अदृश्यमान होती हैं आमतौर पर देखी जा सकती हैं। वे वस्तुएं जो मानवीय नेत्रों के लिए अदृश्यमान, यानी कि हमारे और आपके लिए आदर्श के समान होती हैं, हम नहीं देख पाते हैं, तो आमतौर पर किससे हम देखी जाती हैं? अगर हम यह बोल सक, बोल सकते हैं कि खुली आंखों से, नंगी आंखों से किसी वस्तु को हम नहीं देख पाते हैं, तो उन वस्तुओं को आमतौर पर देखी जा सकती है एक्स किरण के द्वारा, गामा किरण के द्वारा, बीटा किरण के द्वारा या आपके अल्ट्रावायलेट के द्वारा देखी जा सकती हैं। तो किसके द्वारा देखी जा सकती हैं? अल्ट्रावायलेट के द्वारा देखी जा सकती हैं। ठीक है दोस्तों, जो वस्तुएं मानव नेत्र के लिए आदर्श होती हैं उन वस्तुओं को अल्ट्रावायलेट के प्रकाश द्वारा आसानी से देखा जा सकता है। चलिए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। वन अधिकार नियम 2006 का मूल उद्देश्य क्या था? दोस्तों एक अधिकार अधिनियम निकला था, वन अधिकार नियम, ठीक है, वन अधिकार अधिनियम 2006 में निकला और उसका मूल उद्देश्य यह था कि पारंपरिक रूप से वनों में रहने वाले समुदायों को अधिकारों को मान्यता देना।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद सार्वभौमिक मानवाधिकार सुनिश्चित करता है? ऐसा अनुच्छेद का नाम बताइए जो सार्वभौमिक मानवाधिकार सुनिश्चित करता है, वह कौन सा अनुच्छेद है आपका? तो अनुच्छेद जो पंद्रह है दोस्तों, यह सार्वभौमिक मानवाधिकार सुनिश्चित करता है। ठीक है, जैसे आपके धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के भेद के बिना समान समानता का अवसर जो है आपके अनुच्छेद पंद्रह सुनिश्चित करता है। अगला प्रश्न क्या है, पदार्थ की किस अवस्था में अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है? पदार्थ की ऐसी कौन सी अवस्था है दोस्तों जिसमें जो है आपके अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है? ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा। तो सभी लोग जानते हैं ठोस जो पास पास में अणु होते हैं, यानी कम दूरी किस में होती है, तो सभी जान, जानते हैं जो ठोस पदार्थ होता है, ठोस पदार्थ में अणुओं के मध्य दूरी जो है पदार्थों की अवस्था का निर्धारण किया जाता है और अणुओं के मध्य बढ़ती हुई दूरी के क्रम में पदार्थ की अवस्था होती है। ठोस जो है फिर द्रव होता है, फिर गैस होता है। ठीक है, तो सबसे नज़दीक जो होते हैं अणु पदार्थ वह ठोस होता है, फिर उससे जो दूर दूर हो जाते हैं फिर द्रव हो जाता है, और सबसे ज़्यादा जो अणु दूर होते हैं वह आपके गैस पदार्थ में होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं, पल्स पोलियो कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है दोस्तों? जो पल्स पोलियो कार्यक्रम होते हैं उनका उद्देश्य है पोलियो को उपचार करना, पोलियो से उत्पन्न लकवा को रोकना, पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना या सभी। तो पल्स पोलियो कार्यक्रम का उद्देश्य है पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना हो जाएगा। ठीक है, पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना ही पल्स पोलियो कार्यक्रम है। और पल्स पोलियो कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी दोस्तों? तो ये आपके 1988 में शुरू किया गया। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य था कि संपूर्ण जगत सम, पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन था। 24 फरवरी 2012 को भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया था। ठीक है, भारत को पोलियो मुक्त कब घोषित किया गया? 24 फरवरी 2012 को। और पल्स पोलियो कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर महानायक अमिताभ बच्चन को नियुक्त किया गया था 2012 में। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। ठगी अथवा अनुचित व्यापारिक व्यवहार होने पर हमें शिकायत करना चाहिए। दोस्तों, अगर कोई हमसे ठग करता है, अगर कोई भी दुकानदार व्यापार हमसे ठग करे और अनुचित व्यापार व्यवहार करे तो हम किससे शिकायत करेंगे? उपभोक्ता संरक्षण मंच से करेंगे, जिला मुख्यालय से करेंगे, तहसील से करेंगे या ग्राम पंचायत से करेंगे? तो कोई भी व्यापारी, ठगी, दुकानदार आपसे ठीक है, व्यवहार में अनुचित व्यवहार करता है, गड़बड़ी करता है, तो आप किससे शिकायत करेंगे? तो आप उपभोक्ता संरक्षण मंच से शिकायत कर सकते हैं, क्योंकि उपभोक्ता संरक्षण जो मंच है इसकी स्थापना इसीलिए की गई है। <coughs> ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? जो राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा जो है दोस्तों राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो 12 सदस्यों को। ठीक है दोस्तों, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, राज्यसभा संसद की ऊपरी सदन होती है, इसका सभापति राष्ट्रपति होता है और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या अधिकतम 250 हो सकती है और इनसे 12 सदस्य को राष्ट्रपति द्वारा जो है मनोनीत किया जाते हैं। ठीक है, और यह व्यवस्था जो है आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आयरलैंड के संविधान में ऐसा होता था, उसी संविधान से हमारे भारत के संविधान में लिया गया है। तो राज्यसभा में मनोनीत जो सदस्य होते हैं वह कला, विज्ञान, समाज सेवा आदि के महत्व स्थान रखने वाले होते हैं, उसी को राष्ट्रपति जो है मनोनीत करते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया है? सोयाबीन, ज्वार, मक्का, उड़द मध्य प्रदेश की मुख्य फसलें हैं। खरीफ की फसलें हैं, रबी की फसलें हैं, जायद की हैं या इनमें से कोई नहीं। तो मध्य प्रदेश में सोयाबीन, ज्वार, मक्का, उड़द यह मध्य प्रदेश की खरीफ की फसलें कहलाती हैं। ठीक है, सोयाबीन, ज्वार, मक्का, उड़द ये सभी क्या है, खरीफ की फसलें कहलाती हैं। और गेहूं, जौ ये क्या हो गया, राई, ये सभी आपके रबी की फसल कहलाती है। अगला प्रश्न देखिए, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गांव कौन सा है? रीवा, पन्ना, सतना, सागर। चार ऑप्शन है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गांव कौन सा है? तो सबसे बड़ा गांव आपका कौन सा है? पन्ना है। ठीक है दोस्तों, जी हाँ, सबसे बड़ा गांव यहाँ पे पन्ना है आपका। यहाँ पे लगभग स-, अ, कितने हैं, सात हजार के समथिंग ऐसे सदस्य हैं इस गांव में। ठीक है, सबसे बड़ा गांव। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध व्यंजन कौन सा है? पोहा जलेबी, टुंडे कबाब, उपरोक्त सभी या दाल बाटी। दोस्तों मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध जो व्यंजन है वो पोहा जलेबी माना जाता है। मध्य प्रदेश में उठते ही क्या है, पोहा जलेबी यहाँ की प्रसिद्ध व्यंजन है। और बात करेंगे टुंडे कबाब की, तो यह उत्तर प्रदेश की प्रसिद्ध व्यंजन है। और दाल बाटी जो है यह राजस्थान का प्रसिद्ध व्यंजन है। मध्य प्रदेश में किस जिले में बैंक नोट प्रेस स्थित है? ठीक है, यानी bank note machine, bank note press जो है या बैंक किस जिले में छापे जाते हैं मध्य प्रदेश के? देवास, सतना, उमरिया, इंदौर। सभी लोग जानते हैं मध्य प्रदेश के देवास जिले में नोट छापने की मशीन है, नोट प्रेस स्थित है।
अगला प्रश्न क्या है दोस्तों, पेडागॉजी के प्रश्न रहेंगे 10 प्रश्न यहाँ पे आपके शिक्षण शास्त्र के। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में अभ्यास एवं गतिविधियों का उपलब्ध कराना चाहिए। पाठ के अंत में, प्रकरणों में, अंतर्निहित में, पुस्तक में अलग-अलग स्थानों पर या इकाई के अंत में। तो पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में अभ्यास एवं गतिविधियों का उपलब्ध कराना चाहिए, प्रकरणों के अंतर्निहित में कराना चाहिए। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला ऑप्शन क्या पूछा जा रहा है, आइए देख लेते हैं, स्क्रीन पर है। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षकों को, अगर आप अध्यापक अध्यापिका बनने जा रहे हैं और एनवायरनमेंट पर्यावरण के शिक्षक या अध्यापक बनेंगे तो आप लोगों को जो है विशेषतः पुस्तकों और परीक्षाओं पर ध्यान देना चाहिए। बच्चों को दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए। अभिभावकों के विचारों को स्वीकार करना और सम्मान देना चाहिए या विशेषतः प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए। तो आप पर्यावरण के शिक्षक अध्यापक हैं तो आपको किसको ध्यान देना चाहिए, विशेषतः प्रयोगों पर ध्यान देना। तो प्रश्न यह है दोस्तों, प्राथमिक स्तर पर बच्चे का आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ तरीका का प्रयोग करना होगा। अधिकतम परीक्षाएं, ये गृह कार्य, योगात्मक कार्य या पोर्टफोलियो। तो प्राथमिक स्तर के बच्चों का आकलन करने का जो सर्वश्रेष्ठ तरीका होता है वह पोर्टफोलियो का प्रयोग करना होगा। क्या हो जाएगा? पोर्टफोलियो का प्रयोग करना। मेरे सभी प्यारे मित्र वीडियो को लाइक करते जाएंगे, शेयर करते जाएंगे, क्योंकि शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना है। सर्वश्रेष्ठ चैनल दोस्तों जो आपके सिलेबस के आधार पर, जो आपके एग्जाम पैटर्न पर प्रश्न आते हैं, मॉडल पेपर आते हैं, जो आपके लिए यहाँ पे क्या है आपको सहायता करते हैं, हेल्प करते हैं दोस्तों, जरूर यहाँ पे लाइक शेयर सपोर्ट करें। प्रश्न है दोस्तों, एक शिक्षक पढ़ाते समय श्रव्य दस सामग्रियों एवं शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करता है क्योंकि? आप सभी में से भावी शिक्षक हैं, ये बताइए, पढ़ाते समय आप दृश्य शब्द सामग्री का प्रयोग शारीरिक एवं गतिविधियों का प्रयोग करता है, क्यों करते हैं? क्योंकि ये शिक्षार्थियों को दिशा परिवर्तन उपलब्ध कराएंगे, क्योंकि अधिगम वृद्धि में अधिकतम इंद्रियों का उपयोग करते हैं, शिक्षक को आराम उपलब्ध कराते हैं, प्रभावी आकलन को सुगम बनाते हैं। तो शिक्षक पढ़ाते समय दृश्य शब्द सामग्रियों एवं शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करते हैं क्योंकि ये अधिगम में वृद्धि अधिकतम इंद्रियों का उपयोग करते हैं। अधिगम में वृद्धि करने के लिए अधिकतम इंद्रियों का उपयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न यह दोस्तों, किसके अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां हैं? समस्या के अलावा, सहयोगात्मक अधिगम के अलावा, निर्देशित खोज के अलावा, व्याख्यानों द्वारा स्पष्ट करने के अलावा। तो व्याख्यानों द्वारा स्पष्ट करने के अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां हैं। यानी समस्या, ये भी पर्यावरण अध्ययन की पढ़ाने की विधि है, सहयोगात्मक अधिगम और निर्देशित खोज, ये तीनों जो है पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां हैं। लेकिन व्याख्यानों द्वारा स्पष्ट करना यह आपकी पर्यावरण अध्ययन की पढ़ाने की विधि नहीं है। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों? बस चार पांच प्रश्न और बचे हुए हैं, उनको भी अच्छे तरीके से पढ़ लें, क्योंकि हमें यहाँ पे स्कोर करना है और बताना कि आउट ऑफ 150 में से आप लोग आज की क्लास में, आज के मॉडल पेपर में कितना स्कोर क्रैक किए हैं। तो परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेनी चाहिए, इसका प्रारंभिक जांच को कहेंगे। कोई भी परीक्षण है उसको वास्तविक रचना से पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेना, यह प्रारंभिक जांच क्या बोलेंगे? परीक्षण की योजना बनाना होगा, परीक्षण की तैयारी होगी, पायलट स्टडी होगी या अंतिम प्रारूप होगा। तो यह पायलट स्टडी कहलाती है। ठीक है, एरोप्लेन में पायलट सबसे आगे बैठता है, यानी कि वास्तव परीक्षा की वास्तविक रचना में पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेनी, प्रारंभिक जांच को क्या कहते हैं? पायलट स्टडी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, क्या कहते हैं? प्रारंभिक जांच को या सॉरी प्रारंभिक जांच को पायलट स्टडी कहते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या दिया गया है। बेहतरीन लाजवाब तीन चार प्रश्न और बचे हुए हैं, अच्छे तरीके से देख के जाइए इस क्लास को। और वीडियो अंत तक देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है। और माँ सरस्वती से अभिनंदना प्रार्थना कि आप लोग जब लोग इतना मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों का सिलेक्शन जरूर होगा। तो प्रश्न यह है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में संकल्पनाओं को स्पष्ट करने के लिए कविता और कहानी कथन का प्रयोग करना यह सहायता करता है। तो जो भी आपकी इन्वायरमेंट स्टडीज है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में संकल्पना को या संकल्पनाओं को स्पष्ट करने के लिए जो कविता कहानी का प्रयोग करना है, यह किसका सहायता करता है? तो यह आपके स्थानीय एवं वैश्विक स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता को बढ़ावा देने में सहायता करता है। तीसरा ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या दोस्तों पूछा जा रहा है, पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका जो है, अध्यापिका हैं, वायु प्रकरण को पढ़ाते समय यह प्रदर्शित करना चाहती हैं कि वायु में भार होता है और वह जगह भी घेरती है। उसकी सहयोगी जो होती हैं शिक्षिका, इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित चार भिन्न गतिविधियों को सुझाएंगे। खाली उल्टा बीकर पानी की सतह को ऊपर रखे और नीचे धकेलेंगे, स्ट्रा के माध्यम से जूस से खींचेंगे, गुब्बारे में हवा भरेंगे या दो भरे हुए गुब्बारे को एक साथ बांधेंगे और समान अवस्था में ले आएंगे।
तो दोस्तों प्रश्न है कि कोई भी अध्यापिका शिक्षिका वायु के भार को और जगह को घेरती हैं, प्रदर्शित करना चाहती हैं, तो उसकी सहयोगिता जो है, उसकी सहयोगी जो है भिन्न अधिगम किस चार भिन्न गतिविधियों को सुझाते हैं। ठीक है, ये चार गतिविधियां हैं सुझाने के लिए बोलती हैं। तो इन गतिविधियों में कौन-कौन सा सही गतिविधि है आपको बताना है। ठीक है, कि खाली उल्टा बीकर पानी की सतह ऊपर रखें और नीचे धकेल दें, स्ट्रा के माध्यम से जूस खींचेंगे, गुब्बारे में हवा भरना, या दो भरे हुए गुब्बारे को एक साथ बांधे हुए समय अवस्था में ले जाएं, तब किसी एक गुब्बारे को फोड़ दें। ये गतिविधियां कौन सी गतिविधि का वांछनीय परिणामों को प्रदर्शित करेंगी? तो राइट ऑप्शन है पहला और चौथा। ठीक है, खाली उल्टा बीकर पानी की सतह के ऊपर रखें और उसे नीचे ढकेल दें। दो भरे गुब्बारे, दो भरे हुए गुब्बारे को एक साथ एक छड़ में बांधें और समय अवस्था में ले जाएं, यानी कि समान स्थिर में रहे छड़ वो, तब किसी एक गुब्बारे को फोड़ दें। फिर देखेंगे गतिविधियां, तो ये दोनों जो गतिविधियां हैं, पहले ही गतिविधि और चौथी गतिविधि, ठीक है, तो यह प्रदर्शित जो होगा वायु प्रकरण के लिए वायु भार के वह जगह घेरती है, यह सही हो जाएगा, पहला और चौथा प्रकरण सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, सरिता की शिक्षिका ने सरिता की शिक्षिका उसे विभिन्न सामूहिक गतिविधियों में शामिल रखती है। सरिता एक बालिका है और उसकी शिक्षिका जो है उस बालिका सरिता को जो विभिन्न सामूहिक गतिविधियां होती हैं अपने उनमें शामिल रखती हैं, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजना आदि। ऐसा आप लोग में भी होता है कि कोई अध्यापक अध्यापिका हो गए, शिक्षक शिक्षिकाएं भाई बहन करते होंगे, आपके एक कोई स्टूडेंट होगा जो आपके साथ शामिल करते होंगे आप लोग, ठीक है, जैसे समूह चर्चा होती होती होगी उसमें आप शामिल कर लें, समूह जो परियोजनाएं होती उसमें शामिल कर लें, ठीक है। तो उसकी जो शिक्षिका सीखने के किस आयाम का अनुगमन कर रही है सरिता के लिए, भाषा निर्देशित करना, प्रतियोगिता आधारित सीखना, सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना या मनोरंजक द्वारा सीखना। तो समूह चर्चा समूह परियोजना में अपने शिक्षिका जो है शामिल करती सरिता को, तो ये क्या हो जाएगा, सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना कहला जाएगा। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। और इस मॉडल पेपर का अंतिम प्रश्न, प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए। जो प्राथमिक स्तर होता है इसमें आकलन में क्या शामिल होना चाहिए कि छोटे बच्चे को उत्तीर्ण अथवा अनुत्तीर्ण की श्रेणी के अंतर्गत आंकने के लिए प्रत्येक सप्ताह गृह कार्य और कक्षा कार्य देना, शिक्षक द्वारा सतत और असंरचनात्मक तरीके से किए गए अवलोकन को बच्चों और अभिभावकों को साथ बांटना, प्रत्येक सप्ताह औपचारिक परीक्षाएं और खेल तथा उन्हें प्रगति पत्र में दर्ज कराना, या अर्धवार्षिक और वर्ष के अंत में वार्षिक परीक्षाएं करना।
तो प्राथमिक स्तर के आकलन में क्या-क्या शामिल होना चाहिए? प्राथमिक स्तर के आकलन में शामिल होना चाहिए दोस्तों शिक्षक द्वारा सतत और असंरचनात्मक तरीके से किए गए अवलोकन को बच्चों और अभिभावकों के साथ बांटना। आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों ये क्लास आप लोगों को कैसे लगी? लाजवाब क्लास है। क्या ये जितनी मेहनत है ये मेहनत आप लोगों तक पहुंची है मेरी, आप लोगों तक का ये नॉलेज पहुंचा है और आप लोगों का कितना स्कोर हो, हो पा रहा है आप, क्योंकि आप लोग सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। ये मॉक टेस्ट, ये मॉडल पेपर आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जितने मेरे भाई बहन ने वीडियो अंत तक देखे हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, बहुत ही बहुत बड़ा धन्यवाद दोस्तों। माँ सरस्वती से अभिनंदना है, प्रार्थना है कि आप लोगों का जो सपना है वो ज़रूर पूरा होगा, क्योंकि आप लोग रियल हीरो हैं, आप लोग रियल शिक्षक हैं दोस्तों। तो सभी आप शिक्षकों को मेरा नमन है। जय हिंद दोस्तों, मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट क्लास में। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अच्छी सोच के साथ, अच्छी विचार के साथ। पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ, हमें किसी भी खास समय के लिए इंतजार नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने हर समय को खास बनाने की पूरी तरह से कोशिश करनी चाहिए। जय हिंद।